हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. आ चुके हैं हम हमारे इको फोर के JEE मेंस वाले पार्ट के सॉल्यूशन पे। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन जो है टॉपिक कवर कर रहे हैं हम वर्क एनर्जी सर्कुलर मोशन। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। A man of mass 50 kg, load of mass 200 kg on his head climbs up 40 steps of 0.2 meter height each. The work done by person in climbing. तो देखो क्लाइंबिंग में कितना वर्क करना पड़ेगा उसकी यहाँ पे आपसे बात की गई है। तो पर्सन जब स्टेप्स चढ़ेगा इस तरह से तो वो टोटल कितनी हाइट गेन कर रहा है। देखो टोटल हाइट जो वो गेन कर रहा है, एक स्टेप की हाइट है 0.2 मीटर और ऐसी कितनी स्टेप्स है 40, तो कितनी हाइट गेन की उसने 8 मीटर। ठीक है, टोटल मास कितना कैरी करके ले जा रहा हूँ, मास नेट जो आएगा वो आएगा खुद का 50 प्लस 2 70। तो वर्क डन जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, delta U plus delta K. तो डेल्टा यू का मतलब एम जी एच और डेल्टा के का मतलब यहाँ पे जीरो, तो ये हो जाएगा अपने पास एम सेवेंटी टेन और ये एच कितना एट, तो अपना आंसर हो जाएगा five six double zero joule. Answer will be third option. कोई कंफ्यूजन इसमें बेटा? तो ये हमारा थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट है, आप नोट कर लें इसका सॉल्यूशन एक बार। फिर आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, block of wood 2 kg two newton is placed on a smooth inclined plane of inclination angle 15 degree centigrade degree. The external force is applied on block parallel to incline to pull block slowly up to 10 metre. तो देखो 10 मीटर तक हम इस ब्लॉक को खींच के ले जाएंगे, तो इसमें हमें कितना फोर्स लगाना, वर्क करना पड़ेगा। डिस्प्लेसमेंट 10 मीटर का इसमें प्रोड्यूस किया गया है और इसमें पीछे की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, एम जी साइन थीटा, और थीटा कितना दिया हुआ आपको 15 डिग्री। तो इस केस में आपको work done by external force, यहाँ पे ध्यान रखना है इसमें कहीं भी फ्रिक्शन की बात नहीं की गई, स्मूथ जो है यहाँ पर बोला गया है। ठीक है, तो अब इसमें स्मूथ वर्ड दिया, इसका मतलब इसमें कोई फ्रिक्शन नहीं, फ्रिक्शन होता तो फ्रिक्शन कोएफिशिएंट दिया जाता। इसका मतलब हमारे पास क्या आ जाएगा इसमें, work done equals to F external into displacement. Slowly लेके जाने का मतलब क्या है कि इसमें आपको कोई जो है ब्लॉक को काइनेटिक एनर्जी नहीं देनी है, तो वर्क डन एफ एक्सटर्नल किसके बराबर होना चाहिए, simple M G sine theta के बराबर into displacement M G sine theta. M कितना दिया हुआ है 2 किलो न्यूटन, ये पूरा एम जी की वैल्यू दी है 2 into ten to power three, sine theta की वैल्यू point two five eight eight और एस कितना दिया आपको 10 मीटर। तो ये हो जाएगा आपके पास Two point five eight eight into two into ten power three. तो इसको सॉल्व करेंगे तो 2.58 का डबल ऑलमोस्ट 5.17 किलो जूल आपका सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ओके, आते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में आपको यहाँ पर एक रस्सी से एक ब्लॉक को बाँध कर उसको नीचे उतारा गया है। रस्सी का टेंशन इसको रोकने की कोशिश कर रहा है और एमजी इसको चलाने की कोशिश कर रहा है, बट इसका डाउनवर्ड एक्सेलरेशन कितना आ रहा है इसमें, जी बाई फोर। तो देखो downward acceleration G by four कब आएगा, जब हम चलाने वाले फोर्स में से रोकने वाले फोर्स को माइनस करेंगे तभी तो डाउनवर्ड एक्सेलरेशन इतना आएगा। भाई एफ नेट बराबर क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन होता है। तो इससे टेंशन कितना आ जाएगा, three M G by four. इसका मतलब इतना टेंशन ऊपर लग रहा है, बट इसके बावजूद ब्लॉक फिर कितना डिस्टेंस तक नीचे गिर रहा है, डी डिस्टेंस तक। तो डी डिस्टेंस तक ब्लॉक को नीचे लेके जा रहे हैं। तो देखो टेंशन जो है वो डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट है, तो वर्क डन बाय टेंशन कितना हो जाएगा, टेंशन डिस्प्लेसमेंट कॉस 180। तो ये हो जाएगा टेंशन की वैल्यू कितना है, three M G by four D minus one. तो अल्टीमेटली अपना आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये अपना इजी सा क्वेश्चन हो गया। ये सिंपल यहाँ मैकेनिक्स के कंसेप्ट लग रहे हैं ताकि आप इन क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकें। आते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में रबर बैंड को स्ट्रेच किया गया है एक्स अमाउंट से, तो उसमें जो रिस्टोरिंग फोर्स आता है वो इस तरह से डिस्प्लेसमेंट यानी कि एक्स के डिपेंडेंसी पे आता है, ए और बी कांस्टेंट है। तो आपको रबड़ को एल स्ट्रेच से टू एल करने में कितना वर्क करना पड़ेगा, तो देखो सिंपल सा वर्क डन क्या हो जाएगा, एफ डॉट डी एक्स, ठीक है, एल से टू एल तक इंटीग्रेट कर दें इसको, तो A X plus B X square का इंटीग्रेशन करना है एल से टू एल की लिमिट के बीच में, तो ये क्या हो जाएगा, A X square by two plus B X cube by three, ये हो जाएगा एल से टू एल और ये एल से टू एल। तो फाइनली मेरा आंसर आ जाएगा ए बाई टू और four L square minus L square plus B by three eight L cube minus L cube. तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, three by two A L square plus seven by three B L cube. Okay, तो अपना ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा इसका, third option, three by two L square plus seven by B by three L cube. तो ये अपना फोर्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। ओके, आते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे।
फिफ्थ क्वेश्चन में दो सिमिलर स्प्रिंग आपको दी गई है पी और क्यू, जिनके स्प्रिंग कांस्टेंट केपी और केक्यू है, उनको स्ट्रेच किया गया है। पहले केस में तो सेम अमाउंट से, सेम अमाउंट का मतलब होता है सेम डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस करना, सेम स्ट्रेस प्रोड्यूस करना। तो देखो रिस्टोरिंग फोर्स जो है, वर्क डन जो है वो एनर्जी में स्टोर होता है, उसका फॉर्मूला क्या अपने पास, हाफ के एक्स स्क्वायर। ये फॉर्मूला तब लगाना जब एक्स कांस्टेंट हो, और इसी को दूसरे फॉर्म में लिख सकते हैं अपन F square upon two K. तो ये कौन सा केस में लगेगा, केस ए में तो ये लगेगा और केस बी में ये लगेगा। तो केस ए के हिसाब से अगर हम देखें तो W P by W Q, इसमें क्या जाएगा, half K P X square, half K Q X square. तो पहले वाले केस में देखेंगे तो देखो के पी जो है वो ज्यादा है, के पी ज्यादा होने का मतलब क्या हो जाएगा, डब्ल्यू पी ज्यादा हो जाएगा डब्ल्यू क्यू से। दूसरे वाले केस में देखेंगे तो दूसरे वाले केस के हिसाब से क्या हो जाएगा, F square upon two K P, F square upon two K Q, F से एफ कट जाएगा तो फाइनली आपके पास यहाँ पे बच जाएगा K Q by K P, W P by W Q. अब हमें पता है के क्यू तो कम है ना, के क्यू कम है, इसका मतलब डब्ल्यू पी कम हो जाएगा, तो इस केस में डब्ल्यू पी लेस देन आएगा डब्ल्यू क्यू से। तो अपना ऐसा कौन सा ऑप्शन है, देखो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में डब्ल्यू पी कम दिया हुआ है डब्ल्यू क्यू से, तो अपना एक ही ऑप्शन बन रहा है इसमें फर्स्ट केस को देख के भी सेकंड ऑप्शन, ठीक है, और उसमें बाद वाली चीज भी सही लिखी हुई है, तो अपना सेकंड ऑप्शन हो जाएगा फिफ्थ का। इसके आते हैं हम हमारे सिक्स क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पे एक ब्लॉक दिया गया है टेन के जी का, जो कि रेस्ट पे है, उस पर सौ किलो न्यूटन का आपने सौ न्यूटन का फोर्स लगा दिया। तो देखो इसके जब आप कंपोनेंट करोगे तो ये आएगा hundred cos thirty seven that is eighty. इसके जब आप इधर कंपोनेंट करोगे तो ये आएगा hundred sine thirty seven that is sixty. इसका वेट कितना है हंड्रेड, ये इसका एम जी है, तो इसका नॉर्मल कितना आएगा ऊपर चालीस, भाई चालीस और साठ मिलके सौ को बैलेंस करेंगे, तो इसमें फ्रिक्शन कितना आ जाएगा काइनेटिक, या लिमिटिंग फ्रिक्शन चेक कर लो पहले। लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना आएगा, म्यू इंटू एन, म्यू कितना है पॉइंट फाइव इंटू एन कितना है चालीस, बीस। अब देखो लिमिटिंग फ्रिक्शन से ज्यादा चलाने वाला फोर्स इसका मतलब ऑब्जेक्ट चलेगा, चलेगा तो एक्सेलरेशन कितना आएगा F minus F K divide by mass, अस्सी माइनस बीस बटा दस, यानी कि छह का एक्सेलरेशन आएगा। तो पांच सेकंड में डिस्प्लेसमेंट कितना कवर होगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा half A T square, half छह पांच का स्क्वायर, तो पच्चीस तीन पिचहत्तर मीटर, पिचहत्तर मीटर डिस्प्लेसमेंट। अब फ्रिक्शन का वर्क पूछा है तो फ्रिक्शन का वर्क क्या हो जाएगा, भाई फ्रिक्शन का force into displacement into cos 180, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स देखो अपोजिट टू डिस्प्लेसमेंट लगेगा, ये फ्रिक्शन है, डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ आ रहा है तो 180 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू कितना था 20, डिस्प्लेसमेंट कितना है 75 माइनस 1, 75 का डबल कितना होता है 1500, तो ये आ जाएगा आपके पास माइनस फिफ्टीन हंड्रेड जूल आंसर। देखो अच्छा ऑप्शन भी देखोगे ना तो आपको इतनी मेहनत करनी ही नहीं है, आपसे फ्रिक्शन का वर्क पूछा है, फ्रिक्शन का भी पॉजिटिव वर्क कर ही नहीं सकता एक ब्लॉक पे, तो डायरेक्ट टिक करो ना थर्ड ऑप्शन, है ना, टाइम बचा लो यहाँ पे। ये स्मार्टनेस होती है बेटा एग्जाम में ना, यूज करना चाहिए। अगला आता है अपने पास work done by external force, इसी में सेवंथ पार्ट में इसी के लिए अपन को work done by external force पूछा है। तो एक्सटर्नल फोर्स देखो कितना था 80, डिस्प्लेसमेंट कितना आ रहा है, तो वर्क डन बाय एक्सटर्नल के लिए क्या करोगे 80, 75, सॉरी, हाँ 75 और कॉस 0 डिग्री, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास आठ पंच चालीस, आठ सौ छप्पन और चार साठ, छह हजार जूल। तो 6000 जूल आपका इसका आंसर आ जाएगा। तो अब यहाँ पे जो अपना ऑप्शन बनेगा वो कौन सा बनेगा, 6000 जूल आंसर सेवंथ का फर्स्ट। ओके, फिर उसका आता है एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, ब्लॉक है 10 केजी मास का, placed on neutrality angle 37, friction coefficient 0.5 है। देखो इसको चलाने वाला फोर्स कौन है, 100 साइन 37 यानी कि 60। इसका नॉर्मल, इसको प्रेसिंग कौन करवा रहा है, 100 कॉस 37 मतलब कि 80। तो नॉर्मल कितना आएगा, 80 न्यूटन। फिर इसमें फ्रिक्शन कोएफिशिएंट 0.5 होने से लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना आएगा वो चेक कर लो, mu into N 0.5 into eighty कितना आ जाएगा 40। तो इससे एक्सेलरेशन कितना आएगा, एक्सेलरेशन आएगा चलाने वाला 60, रोकने वाला 40, डिवाइड बाय मास 4 का एक्सेलरेशन आ जाएगा, है ना। फिर इसके बाद ये बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्ट जब तक जमीन पर फिसल के आएगा उसमें ग्रेविटी का वर्क कितना होगा, जमीन मतलब या बॉटम पॉइंट पाने में। तो वर्क डन बाय ग्रेविटी अगर निकालना है तो वर्क डन बाय ग्रेविटी कैसे निकालोगे बेटा, ये हो जाएगा आपके पास M G into displacement along M G, ऐसे कर लो तो एम जी इंटू एच। तो एम जी कितना है इसका 100, भाई एम जी तो वर्टिकली डाउनवर्ड ऐसे लग रहा है ना, एम जी के तो दो कंपोनेंट किए थे, अब एम जी भी डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट भी डाउनवर्ड, कितना आया 6, तो कितना आएगा मेरे पास 600 जूल आएगा ग्रेविटी का वर्क। मेरा ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा इस केस में आठवें में। ओके बेटा, इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर इसके बाद इसी के अगले पार्ट में वर्क डन बाय फ्रिक्शन पूछा गया है, एक बार आप इसे नोट करें।
अब देखो अगले पार्ट में इसी में फ्रिक्शन का वर्क पूछा है, तो इसमें फ्रिक्शन कितना लग रहा था आपके पास, फ्रिक्शन लग रहा था 40, है ना। अब इसमें देखो हाइट जो है ना आपको 6 मीटर दी गई थी और ये एंगल 37 है, तो ये जो डिस्प्लेसमेंट आएगा वो 10 मीटर का आएगा। अब 10 मीटर इधर लग रहा है, ब्लॉक पे फ्रिक्शन पीछे लग रहा है, तो वर्क डन बाय फ्रिक्शन अगर बताना है तो कैसे बताओगे, फ्रिक्शन डिस्प्लेसमेंट कॉस 180, तो ये कितना हो जाएगा, फ्रिक्शन आ जाएगा अपने पास कितना 40, डिस्प्लेसमेंट 10 माइनस 1 माइनस का 400 जूल आ गया, तो माइनस फोर हंड्रेड जूल नाइन्थ का थर्ड ऑप्शन आ जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर उसके बाद आता है अपने पास टेंथ। टेंथ भी इसी का एक पार्ट है, इसमें आपसे पूछा है कि इस क्वेश्चन में काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी ब्लॉक की। देखो सिंपल सी बात है, आप यहाँ वर्क एनर्जी थ्योरम लगा दो। वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहती है, देखो वर्क एनर्जी थ्योरम ये कहती है, थोड़ा सा इसको इरेज कर देता हूं मैं। वर्क एनर्जी थ्योरम ये कहती है बेटा कि किसी भी ऑब्जेक्ट पे जितना भी नेट वर्क होता है वो सब उसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होता है, ठीक है। कौन कौन वर्क कर रहा है, ग्रेविटी, नॉर्मल और फ्रिक्शन, तीन ही तो फोर्स है इस पे मिला के के फाइनल। ग्रेविटी का वर्क कितना आया था 600, नॉर्मल का आएगा जीरो क्योंकि वो हमेशा डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर होता है। फिर उसके बाद फ्रिक्शन का वर्क कितना आएगा 400 माइनस में, तो K final minus K initial, initial kinetic energy zero थी तो के फाइनल कितनी बचेगी बेटा 200 जूल। अपना ऑप्शन आ जाएगा इसका भी सेकंड करेक्ट काइनेटिक एनर्जी का, है ना। तो ये आ गया देखो, है ना। तो बिल्कुल आपके जो फ्रिक्शन के कंसेप्ट थे, फ्रिक्शन वाले क्वेश्चन जहां आप करते थे वहां पे हमने वर्क और एनर्जी के कंसेप्ट भी काम में ले लिए। ओके, आगे बढ़ते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन। देखो अगेन वही पुराने कंसेप्ट वही वर्क बाय एनर्जी का कंसेप्ट है। आपके फ्रिक्शन का क्वेश्चन है टू ब्लॉक का, है ना। इसमें देखो सबसे पहले तो सिस्टम पे आपने कितना फोर्स लगा दिया 30 न्यूटन, तो सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना आएगा 30 डिवाइड बाय 5 प्लस 10, 2 का एक्सेलरेशन आएगा। सबसे पहले देखते हैं कि फ्रिक्शन लिमिटिंग में कितना है, म्यू इंटू ए पे लगने वाला नॉर्मल, ए पे लगने वाला नॉर्मल कितना है 0.4 इंटू फिफ्टी, तो ये आएगा 20 न्यूटन। अब 20 न्यूटन की वजह से ए को जो मैक्सिमम एक्सेलरेशन मिल सकता है वो कितना मिल सकता है, देखो आप 20 4 20 और 5, 4 का एक्सेलरेशन, मतलब 4 का एक्सेलरेशन ए को मैक्सिमम मिल सकता है स्टैटिक फ्रिक्शन की वजह से। और यहां पे जो एक्सेलरेशन मिल रहा है वो कितना है 2। ये जो 2 का एक्सेलरेशन है ये मैक्सिमम पॉसिबल एक्सेलरेशन से कम है। इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों ब्लॉक साथ साथ चलेंगे। ये तो फ्रिक्शन का कंसेप्ट है। Acceleration of system is less than maximum possible acceleration of A, इसका मतलब A and B move together.
अब जैसे ये साथ साथ चलेंगे तो इस केस में देखो अब आप, अब इसके बाद देखो इसमें आपसे पूछा है work done by friction on 5 KG block in 2 second. सबसे पहले डिस्प्लेसमेंट निकाल लो, half A T square, half two T, T भी कितना है टू स्क्वायर यानी कि चार, चार जो इसका सिस्टम का क्या हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट। अब देखो इस ए को डिस्प्लेसमेंट कौन दे रहा है, ए को चलाने का काम कर रहा है फ्रिक्शन, तो ए को चलाने का काम कर रहा है फ्रिक्शन, तो इसको सिंपल फ्रिक्शन की वैल्यू अपन ऐसे कैलकुलेट करेंगे। देखो यहाँ पे एक मिस्टेक होने के चांस है, बच्चे लिमिटिंग फ्रिक्शन जितना फ्रिक्शन कंसिडर कर लेते हैं इस क्वेश्चन में कि जितना लिमिटिंग है उतना ही लग रहा होगा, लिमिटिंग है 20 न्यूटन, उतना नहीं लगाना है क्योंकि 20 न्यूटन की अगर लगता तो 4 का एक्सेलरेशन मिलता, मिल तो दो का ही रहा है ना एक्सेलरेशन, इसलिए पहले फ्रिक्शन कैलकुलेट कर लो, 5 इंटू टू फ्रिक्शन आएगा ओनली 10 न्यूटन। ओके, तो अब इसमें work done by friction on A कैसे निकालोगे, friction force, displacement of A और कॉस एंगल कितना है जीरो, क्योंकि सिस्टम तो आगे की तरफ डिस्प्लेस हो रहा है, ठीक है। तो फ्रिक्शन कितना है 10, डिस्प्लेसमेंट कितना है 4 और कॉस जीरो की वैल्यू 1, तो आंसर कितना आ जाएगा 40 जूल। तो 40 जूल मेरा आंसर आएगा, मेरा आंसर हो जाएगा इस केस में सेकंड ऑप्शन 40 जूल। कोई कंफ्यूजन इसमें? अब इसी में work done by friction on 10 KG पूछा है। देखो 10 केजी वाले पे जब वर्क बताना है तो जब बी है ना उस पे भी तो फ्रिक्शन पीछे लग रहा है, ए पे आगे लग रहा है तो बी पे पीछे लग रहा है, तो जितना ए पे फ्रिक्शन ने पॉजिटिव वर्क किया उतना ही बी पे वो क्या करेगा, फ्रिक्शन नेगेटिव वर्क करेगा। तो इसका मतलब बी पे जो वर्क आएगा, अ, 10 केजी वाले पे आएगा माइनस फोर्टी, क्योंकि ध्यान रखना है स्टैटिक फ्रिक्शन का टोटल वर्क हमेशा क्या होता है जीरो। सिस्टम पे स्टैटिक फ्रिक्शन कोई वर्क नहीं करता। एक ब्लॉक पे पॉजिटिव किया है 5 किलो वाले पे तो ऑब्वियसली बात है 10 किलो वाले पे नेगेटिव भी होगा, तो इसका अपना आंसर हो जाएगा माइनस में 40 जूल, ट्वेल्थ का फोर्थ ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? फिर आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन पे, एक बार नोट कर ले बेटा सॉल्यूशन को। अगला क्वेश्चन जो है वर्क का क्वेश्चन है। इसमें आपको बोला है कि एक ऑब्जेक्ट जो है वो ए से बी शिफ्ट होता है बाय this force, कितना वर्क करना पड़ेगा, तो एफ डॉट डी एस यही होता है वर्क, या सिंपल इंटीग्रेशन नहीं करना है क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पे आपको वेक्टर फॉर्म में दिया हुआ है, तो two I minus of three J, final position क्या है three I plus four J minus में initial position one I plus two J, तो टू आई माइनस में थ्री जे टू आई माइनस में टू जे, तो कितना हो जाएगा फोर, और ये कितना आ जाएगा, सॉरी टू ही आएगा ना प्लस में, हाँ फोर, मतलब फोर कैसा आ रहा है देखो, डॉट प्रोडक्ट कैसे करते हैं, एक्स वाले को एक्स से मल्टीप्लाई करो, वाई वाले को वाई से मल्टीप्लाई करो, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा माइनस में टू जूल। तो मेरा फोर्थ ऑप्शन जो है वो थर्टीन का करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? फिर उसके बाद आते हैं आप हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। फोर्टीन में देखो आपको एक अच्छा सा कंसेप्ट दिया हुआ है, नोट कर ले एक बार यहाँ तक। फोर्टीन में आपको बोला है कि एक दो केजी का ब्लॉक है, है ना, और इस ब्लॉक में एक कार्ट के साथ ही साथ चल रहा है, ठीक है। एक ऑब्जर्वर जो है वो एक्सेलरेशन पांच से मूव कर रहा है, ठीक है, कार्ट का एक्सेलरेशन दो दिया हुआ है, इनिशियली कार्ट और पर्सन दोनों रेस्ट में है, तो फ्रिक्शन दो केजी पे ऑब्जर्वर के रिलेटिव कितना वर्क होगा, है ना। सबसे पहले देख लो कि इस ब्लॉक पे लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना है भाई, म्यू इंटू एन से करेंगे तो म्यू कितना है पॉइंट थ्री, एन कितना है ट्वेंटी सिक्स, और इसको सिक्स की वजह से ब्लॉक को एक्सेलरेशन कितना पॉसिबल था मैक्सिमम सिक्स बाई टू, थ्री का, बट यहां पे कार्ट का एक्सेलरेशन टू है, बट जो कार्ट का एक्सेलरेशन है वो टू है, इसका मतलब जो कि ब्लॉक के मैक्सिमम एक्सेलरेशन से कम है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ब्लॉक कार्ट के साथ साथ चलेगा, block will move together with cart. तो जो ब्लॉक है वो गाड़ी के साथ साथ चलेगा, इतना समझ में आ गया। अब ब्लॉक गाड़ी के साथ चलेगा तो ब्लॉक को इतना एक्सेलरेशन कौन देगा, फ्रिक्शन ही देगा। तो फ्रिक्शन कितना हो जाएगा, मास इनटू एक्सेलरेशन, मास कितना है टू, एक्सेलरेशन कितना है टू, फोर न्यूटन का आ गया। Acceleration of displacement of block कितना आ जाएगा, हाफ ए किसका है, ब्लॉक का, टी स्क्वायर। कितना टाइम में बात करिए, दो सेकंड में, तो हाफ एक्सेलरेशन भी दो और दो का स्क्वायर, चार मीटर तो आया ब्लॉक का एक्सेलरेशन। लेकिन तब तक पर्सन कितना चलेगा, देखो पर्सन जो है वो अपने हिसाब से चल रहा है, पर्सन का एक्सेलरेशन आपको अलग दिया हुआ है, तो पर्सन कितना चलेगा वो चेक कर लो। पर्सन चलेगा दस मीटर, मतलब देखो ब्लॉक जो है ना, ब्लॉक जो है वो यहां से यहां तक आया, लेकिन पर्सन जो है ना वो यहां से यहां तक चला गया। तो पर्सन के रिलेटिव ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट कितना है, है ना, देखो ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट इतना है चार मीटर, पर्सन का डिस्प्लेसमेंट कितना है, पर्सन का डिस्प्लेसमेंट है टेन मीटर। तो पर्सन तो आगे निकल गया ना, पर्सन के रिलेटिव ब्लॉक का कितना आएगा, पर्सन के रिलेटिव ब्लॉक का आएगा इस केस में माइनस सिक्स, यानी कि सिक्स माइनस डायरेक्शन में, जबकि फ्रिक्शन इस पे किधर लग रहा था, फ्रिक्शन लग रहा था आगे की तरफ।
तो देखो पर्सन के रिलेटिव फ्रिक्शन जो है वो आगे लग रहा है, बट इसमें फोर्स डिस्प्लेसमेंट फिर भी नेगेटिव आ रहा है, तो work done by friction with respect to observer बात करनी है ना अपन को, तो ऑब्जर्वर के रिलेटिव, तो ये क्या हो जाएगा force of friction into displacement. तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कितना था बेटा 4, डिस्प्लेसमेंट कितना था माइनस में 6, यानी कि पीछे की तरफ था ना इसलिए माइनस साइन आ गया कॉस 180 की वजह से। तो ये कितना आएगा बेटा इसमें minus twenty four, your option third will be correct. 14 का थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें 14 में, है ना, इसमें ध्यान रखना वर्क जो है वो रिलेटिव टर्म होती है, भी ध्यान रखना। ओके, आते हैं हमारे 15 क्वेश्चन पे, नोट कर ले बेटा एक बार सॉल्यूशन वीडियो पॉज करके। 15 क्वेश्चन में आपसे बोला है कि अगर इनिशियल काइनेटिक एनर्जी x बराबर 0 पे 40 जूल है तो x बराबर 15 पे फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। देखो एफ एक्स ग्राफ का वर्क डन एरिया जो होता है वर्क डन को रिप्रेजेंट करता है, और वर्क डन क्या होता है डेल्टा के होता है। तो इसका मतलब, अच्छा ये एरिया का मतलब इंटीग्रेशन का मतलब एरिया, तो इसको अपन लिख सकते हैं डेल्टा के बराबर एरिया। डेल्टा के मतलब K final minus K initial, area क्या हो जाएगा ये ए, के फाइनल कितना है इसमें, के फाइनल आपको बताना है, के इनिशियल कितना है 40, एरिया कितना हो जाएगा देखो हाफ बेस हाइट, ये तो पॉजिटिव एरिया और बाद वाला एरिया नेगेटिव ट्रायंगल बन रहा है ना, तो हाफ 15 माइनस 10, ये तो बेस हो जाएगा और ये इसका हाइट माइनस का 10, तो कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा 100 माइनस 25, कितना हो जाएगा 75। 75 में 40 और जोड़ दो आप, तो 75 में 40 जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा आपका 115, तो 115 आपका answer fourth option will be correct 15 में। कोई कंफ्यूजन इसमें, है ना, तो काफी इजी क्वेश्चन था, कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए इसमें। उसका आता हमारे 16 क्वेश्चन पे, 16 क्वेश्चन की बात करते हैं। फोर्स जो है वो अल्फा बाई वी दिया हुआ है, आपको टी टाइम में फोर्स कितना वर्क करेगा बताना है। देखो फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट ये होता है alpha by V dot dx. Force का देखो वर्क का जनरल जो फॉर्मूला है ना वो लगा दो, उसके बाद क्वेश्चन से ही आपको आगे हिंट मिलेगा करना क्या है। अब वेलोसिटी को आप क्या लिख सकते हो, dx by dt, इतना सा तो क्लिक कर जाएगा ना वहां पे कि dx by dt लिखते हैं, तो dx से dx cut जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा अल्फा डॉट dt।
तो अल्फा डॉट डी टी, तो अल्फा डी टी क्या हो जाएगा अपने पास, alpha T two minus T one, alpha तो कांस्टेंट था भाई, टी वन से टी टू जो भी टोटल इंटरवल है। अब इंटरवल कितना दिया आपको, इंटरवल दिया है, ये पूरा इंटरवल जो है वो टी टाइम जितना दिया हुआ है, तो सिंपल अल्फा टी आपका वर्क हो जाएगा इसमें, थर्ड ऑप्शन करेक्ट। ओके, फिर उसके बाद आते हैं हम हमारे सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे। सेवनटीन क्वेश्चन बोला है कि एक charge particle uniform magnetic field में मूव कर रहा है, तो इस पे टोटल कितना वर्क किया जाएगा मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा। तो देखो हमें पता है जब कोई भी चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है वो एक सर्कुलर पाथ में मूव करता है, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड मान लिया क्रॉस डायरेक्शन में। अब ये मत सोचना पहली बात तो कि सर ये मैग्नेटिक फील्ड का क्वेश्चन कैसे आ गया, ये तो वर्क बाय एनर्जी का टॉपिक है। तो ध्यान रखो मैग्नेटिक फील्ड आप वैसे भी ट्वेल्थ तो पढ़ ही चुके हो ना, तो इतना तो बेसिक आपसे उम्मीद की जाएगी, ठीक है। तो इसमें देखो वी की वेलोसिटी है, इसको सेंट्रीपिटल फोर्स कौन देता है, मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स ही तो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है, क्यूवीबी जिसकी अपन बात करते हैं, तो ये हो जाएगा क्यूवीबी। अब ये डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी के हमेशा क्या होता है, या इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट के हमेशा परपेंडिकुलर होता है, तो याद रखो परपेंडिकुलर फोर्सेस का वर्क डन हमेशा क्या आता है, जीरो। इसलिए मैग्नेटिक फील्ड चार्ज पार्टिकल पे हमेशा कैसा वर्क करेगा, जीरो वर्क करेगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन एटीन्थ पे। 18 में आपको बोला है कि ये काइनेटिक एनर्जी को speed increase by 5% then percentage change in kinetic energy. Speed को अगर 5% बढ़ाते हैं तो काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज होगा। अब है ना, कई लोगों ने यहाँ ट्रिक लगा दी होगी, है ना, delta K is twice of delta V percentage, ये लगा दी क्योंकि बच्चों ने देखा होगा 5% से कम या 5% तक लगा देते हैं, पर ध्यान रखना बेटा इस ट्रिक से आपका जो आंसर आएगा ना 10% आएगा, और मैंने जानबूझ के पहला ऑप्शन 10% ही डाला था ताकि आप लोग यहाँ फंस जाओ। देखो 10% के आसपास वाला भी तो ऑप्शन है ना। अब ये ट्रिक वाला ऑप्शन वैसे अप्रोक्सीमेशन में होता है, अगर 10.25 नहीं होता ना तो 10 करेक्ट होता, पर एक बार अब आपको पूरा एक्चुअल मेथड फॉलो करके निकालना पड़ेगा कि के डैश कितना आ रहा है, half M V dash square, और we dash कितना है, we dash है 5% और बढ़ा दो तो 5% और जोड़ दो उसमें, इतना है, तो ये आएगा हाफ एम वी स्क्वायर 1.05 का स्क्वायर, 1.05 का स्क्वायर अब आप करोगे तो पहले तो ये करके देखो, तो 5 का स्क्वायर 25 है ना, और ये हो जाएगा 5, फिर 105 और है, तो आप इसको लिखो 25, 5 5 10 11 1, 1.10, 1.1025 into K, this is what K dash. अब एक्चुअल काइनेटिक एनर्जी फाइनल जो है वो 1.10 टाइम्स है ना, प्लस और बाद में 25 भी आ रहा है, तो ये 25 की वजह से अब ध्यान रखना आपको अब यहाँ पे एक्चुअल आंसर ही निकालना पड़ेगा। जिसने अप्रोक्सीमेशन वाला फॉर्मूला यूज किया ना उसका अब पता लग जाएगा कि भाई ऑप्शन देखना भी जरूरी होता है, है ना। 1.1025 माइनस वन वन इंटू सौ परसेंट, तो कितना हो जाएगा बेटा 10.25%। तो मेरा सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। ध्यान रखना, ट्रिक लगती तो है 5% से कम चेंज पे, लेकिन ट्रिक से हमेशा अप्रोक्सीमेट आंसर आता है। जब ऑप्शन में आपके अप्रोक्सीमेट ऑप्शन के पास वाला भी ऑप्शन दिया जाए, है ना, तो आप अलर्ट हो जाओ ऑप्शन देख के कि कहीं ये ऑप्शन तो करेक्ट नहीं होगा, क्योंकि दिया है उन्होंने, है ना, तो आपको फिर एक्चुअल कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ट्रिक है ना, अपन बोलते तो है कि 5% से कम पे काम ले लेते हैं, लेकिन वो तब लेते हैं जब ऑप्शन सही वाला ना हो, क्योंकि ये तो अप्रोक्सीमेटली सही ऑप्शन है ना, और जब एग्जैक्ट सही ऑप्शन दिया हुआ है तो उसको काम में लेंगे फिर तो अपन। तो ध्यान रखना इस चीज का फर्क पड़ता है। I hope यहां से आपने ये चीज सीख ली होगी। अगला जो क्वेश्चन था उसमें तो ऑलरेडी मैंने बड़ा चेंज ही दिया हुआ था। नाइनटीन्थ वाले में आपको दिया कि 100% काइनेटिक एनर्जी आपने बढ़ा दी तो मोमेंटम में कितना चेंज होगा। P बराबर होता है रूट टू के एम, तो P डैश बराबर टू के डैश कितना है, डबल करना, तो ये हो जाएगा root two times of P, that is P dash, delta P कितना हो जाएगा P dash minus P upon P into hundred percent, तो ये आ जाएगा root two minus one into hundred percent, एक पॉइंट चार एक चार इंटू हंड्रेड परसेंट यानी कि फोर्टी वन पॉइंट फोर परसेंट, उसमें से माइनस भी करोगे ना एक तो, हाँ, तो फोर्टी वन पॉइंट फोर परसेंट ये मेरा फोर्थ ऑप्शन आ गया। कोई कंफ्यूजन इसमें? और इसमें तो ट्रिक वैसे नहीं लगानी क्योंकि 100% का चेंज ऑप्शन 50 के आसपास नहीं आएगा, 41 आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आता है ट्वेंटी क्वेश्चन। ट्वेंटी क्वेश्चन बोला है कि एक ऑब्जेक्ट को आपने इस के वाली स्प्रिंग से रखा हुआ है, फिर बोलते हैं कि आपने स्प्रिंग को दो हिस्सों में काट दिया, छोटे हिस्से से आपने उसी ब्लॉक को लटका दिया, ठीक है। तो इस केस में देखो इसमें एनर्जी कितनी स्टोर होगी, एनर्जी स्टोर हो जाएगी F square upon two K, और फोर्स कितना बैलेंस करना है, एफ जो है वो तो एम जी के बराबर है, इसमें भी जो फोर्स आएगा वो तो एम जी के बराबर ही आएगा ना भाई, स्प्रिंग को तो एम जी बैलेंस करना है ना अब भी तो। तो इस केस में, लेकिन इसमें देखो स्प्रिंग कट करने की वजह से एक चेंज जरूर आया के डैश। अब देखो स्प्रिंग को आधे हिस्से में काटते हैं, लेंथ कम होती है, तो देखो के एल बराबर के डैश एल डैश, के एल बराबर के डैश एल बाई टू, तो इसका मतलब के डैश कितना हो जाएगा डबल। डबल होने का मतलब देखो F square upon two twice of K, तो ये कितना हो जाएगा you by two. अब इन्होंने इसको एनर्जी को ई बोला हुआ है तो you dash हो जाएगा ई बाई टू, तो ई बाई टू मेरा थर्ड ऑप्शन ट्वेंटी का करेक्ट हो जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा? बच्चों आते हैं हम हमारे ट्वेंटी वन क्वेश्चन पे। इसमें आपको एक एम द्रव्यमान की, अ, एम मास की एक रिंग दी गई है जिसको एक हॉरिजॉन्टल स्मूथ रोड पे ए पोजीशन पे रखा गया है। ए पोजीशन पे जो स्प्रिंग है वो इसका कांस्टेंट कितना है के और उसकी नेचुरल लेंथ कितनी है एल, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये जो स्प्रिंग की लेंथ है एल डैश, ये तो एल से ज़्यादा होगी ना, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो एल डैश का कॉस 53 कंपोनेंट होगा वो एल के बराबर होगा, यानी कि L dash three by five is L. तो एल डैश कितना आएगा, मतलब जो खिंची हुई लेंथ है स्प्रिंग की वो आएगी five by three times of L. तो एक्स कितना हो जाएगा, L dash minus L five by three L minus L means two by three L. ये क्या हो जाएगा आपके पास, एल डैश एक्स की वैल्यू है ना। अब देखो सिंपल सी बात है, जब ऑब्जेक्ट, अम, कितनी मैक्सिमम स्पीड गेन करेगा ये आपसे पूछा है, रिंग कितनी मैक्सिमम स्पीड। तो देखो जब स्प्रिंग ऑब्जेक्ट यहाँ से u बराबर जीरो से आप रिलीज करोगे तो स्प्रिंग फोर्स इस पे ऐसे लगेगा, उसका एक कंपोनेंट ऐसे आएगा स्प्रिंग फोर्स का एक्स कंपोनेंट, वो स्प्रिंग फोर्स का एक्स कंपोनेंट इसको आगे चलाने की कोशिश करेगा। तो जब रिंग इस पोजीशन में आएगी तो जो भी स्प्रिंग की स्टोर्ड एनर्जी है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी बेटा, रिंग की काइनेटिक एनर्जी में, है ना। तो इस केस में हम बोल सकते हैं kinetic energy equals to potential energy of spring. तो क्या फॉर्मूला हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर बराबर हाफ के एक्स स्क्वायर। तो वी कितना हो जाएगा बेटा, root of K by M X, और एक्स की वैल्यू कितनी है आपके पास, आपने अभी कैलकुलेट किया ना, कितना था बेटा, टू एल बाई थ्री, जो कि रूट के बाहर है, ठीक है। तो ये मैक्सिमम स्पीड हो जाएगी आपके पास। ये एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल और लगा दें आप, तो अपना ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इस केस में, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा 21 का। इसमें कोई कंफ्यूजन, तो 21 का सेकंड ऑप्शन आ गया अपना। उसके बाद आते हैं हम 22 पे। एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर लें बेटा वीडियो पॉज करके। 22 में बात करेंगे तो 22 में क्या हो जाएगा अपने पास, यहाँ पे एक एम मास का ब्लॉक है, है ना, उसके स्प्रिंग कांस्टेंट के है। उस स्प्रिंग को अपन ने पहले क्या करा, इसे एल बाई टू लेंथ से दबा दिया, है ना, फिर उसको अपन ने रिलीज किया, तो ऑब्जेक्ट कितना दूर जाके गिरेगा आपको ये बताना है ना। तो ये सिंपल डायग्राम का आपको इजीली पता लग रहा है, आपको एक रेंज बतानी है, हॉरिजॉन्टल रेंज, है ना। तो जब ऑब्जेक्ट यहाँ से निकलेगा ये कुछ we speed gain कर लेगा ना, तो we speed कैसे निकालोगे, वो एनर्जी कंजर्वेशन से वी कितना हो जाएगा, root of K by M into X, और एक्स कितना था यहाँ पे, कंप्रेशन आपको ऑलरेडी दिया हुआ है, कितना है एल बाई टू। फिर टाइम कितना लगेगा गिरने में, टाइम हो जाएगा root two H by G, और एच कितना दिया आपको, एच दिया हुआ है एट एल, तो two into eight L by G, तो ये कितना है सिक्सटीन का four root L by G. अब रेंज क्या होता है बेटा, रेंज होता है horizontal speed into time. Horizontal speed क्या हो जाएगा, root of K by M L by two ये तो रूट में आ गया, और 4 रूट ऑफ एल बाई जी ये बाहर आ गया रूट के, तो कितना आ जाएगा, 2 बच जाएगा, के बाई एम बच जाएगा, है ना, और जी भी आ जाएगा इसके अंदर, और एल कितनी बार है, एक और आधा, एल की पावर आ जाएगी थ्री बाई टू, तो एल की power three by two, two, ये अपना फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आ जाएगा। ओके बेटा, तो आपको इसकी हॉरिजॉन्टल रेंज बतानी थी, पहले तो आपको एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल लगाना है, उसके बाद फिर आपको जो प्रोजेक्टाइल का कंसेप्ट था वो लगाना था, ऑब्जेक्ट जो है वो इस तरह से मूव कर जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? 22 के बाद आता है अपना 23 नंबर क्वेश्चन। 23 में क्या हो जाएगा, rod of mass M length L, इसको इस तरह से आपने इंक्लाइन रखा हुआ है, आपको इसकी पोटेंशियल एनर्जी बतानी है, एंगल थीटा है। तो देखो सिंपल सी बात, और उन्होंने बोल दिया कि ग्राउंड की पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, ठीक है, तो ग्राउंड की पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, तो अब देखो इसका सेंटर ऑफ मास क्या है, देखो यूनिफॉर्म रॉड है ना, है ना, रॉड के बारे में आपको अगर कोई वेरिएशन नहीं दिया है मास का, तो आपको हमेशा उसको यूनिफॉर्म रॉड मानना है। तो इसका सेंटर ऑफ मास जो है वो इस तरह से एल बाई टू लेंथ पे होता है ना किसी भी एंड से, तो ये सेंटर ऑफ मास की जो हाइट है वो निकाल लेते हैं अपन, वो कितनी आ जाएगी, L by two sine theta. अब देखो पोटेंशियल एनर्जी हमेशा डिफरेंस की टर्म्स में डिफाइन होती है, है ना, एम जी डेल्टा एच। जब यूनिफॉर्म रोड हो तो पूरे मास को सेंटर ऑफ मास वाली पोजीशन पे कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड सब जगह यूनिफॉर्म है, है ना, इस रॉड की लेंथ के अलोंग। तो, तो ये क्या हो जाएगा, you final. अब शुरुआत कहाँ से कर रहे हैं, रेफरेंस ग्राउंड से मान रहे हैं ना अपन, तो जो ग्राउंड से मान रहे हैं तो उस केस में U final minus U initial M G height of centre of mass. अब इनिशियल का मतलब ग्राउंड की एनर्जी, तो ये तो अपन ने जीरो मान ली, मान ली क्या दी हुई है एक्चुअली अपन को, है ना, और एच सी एम कितना है, L by two sine theta. तो फाइनली मेरा आंसर आ जाएगा third option M G L by two sine theta. इसमें कोई डाउट बेटा किसी को? ट्वेंटी थर्ड ये हो गया अपना। फिर इसके बाद आएगा ट्वेंटी फोर्थ, है ना, एक बार इसको नोट कर ले सॉल्यूशन को आप, पहले वाले को वीडियो पॉज करके नोट कर लें, ठीक है। ये क्वेश्चन और ये उसका सॉल्यूशन, ठीक है। अब आते हैं अपन 24 पे। 24 बोला कि फाइटर जेट जो है वो स्पीड ऑफ साउंड से अर्थ के सरफेस के जस्ट पास में मूव कर रहा है ना, तो आपको इसकी मैकेनिकल एनर्जी बतानी है। देखो टोटल मैकेनिकल एनर्जी का मतलब यहाँ पे फिर मैंने डिफाइन भी कर दिया कि काइनेटिक प्लस ग्रेविटेशनल एनर्जी है ना। अब देखो कोई भी total mechanical energy gravitational field की वजह से जो ऑब्जेक्ट को जो पोटेंशियल एनर्जी मिलती है वो हमेशा नेगेटिव होती है, है ना। अब नेगेटिव एनर्जी तो पोटेंशियल वाली है। फाइटर जेट, अच्छा आप जब ग्रेविटेशन में एस्केप का कंसेप्ट पढ़ते हो, एस्केप स्पीड क्या बताता है कि जब आप किसी भी ऑब्जेक्ट को एस्केप करवाना चाहते हो आपको 11.2 किलोमीटर पर सेकंड स्पीड देनी पड़ती है। तो यहाँ पे हमने जो स्पीड दी है वो स्पीड ऑफ साउंड के बराबर दी है। स्पीड ऑफ साउंड कितना होता है बेटा?
भाई नॉर्मल एयर में बात करें, नॉर्मल टेम्परेचर पे तो 340 metre per second speed of sound. क्या ये 11.2 किलोमीटर पर सेकंड से बहुत ज्यादा है क्या? कंपेरेबल भी है क्या? नहीं, ये तो बहुत कम है ना उससे तो। इसका मतलब जो स्पीड ऑफ साउंड है वो एस्केप स्पीड से काफी कम है। इसका मतलब जो है ऑब्जेक्ट कभी भी एस्केप नहीं कर पाएगा। अब प्लेन अगर एस्केप नहीं कर पा रहा है तो ऑब्वियसली बात है प्लेन की जो टोटल एनर्जी है वो टोटल एनर्जी हमेशा क्या रहेगी? नेगेटिव। तभी तो वो अर्थ के एनवायरनमेंट में बंधा हुआ है। अगर प्लेन की स्पीड उससे ज्यादा होती तो फिर तो वो एस्केप कर जाता है ना, इस तरह से। तो इस केस में क्या हो जाएगा? नेगेटिव। जिस इंस्टेंट पे उसकी स्पीड जो है वो साउंड की स्पीड के इक्वल है तब उसकी टोटल मैकेनिकल एनर्जी नेगेटिव है। हाँ, इनकेस अगर कभी प्लेन की टोटल स्पीड 11.2 किलोमीटर पर सेकंड से ज्यादा हो जाए तो उसकी टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी? पॉजिटिव, फिर वो एस्केप कर सकता है, है ना। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट था। तो इसमें नेगेटिव एनर्जी अपना आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर्थ का। तो ट्वेंटी फोर्थ का आंसर हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्शन नेगेटिव। ओके बेटा, उसके बाद आते हैं अपन ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में बात करेंगे, आपको एक पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दिया हुआ है, आपको फोर्स बताना है टू कोमा माइनस थ्री पे। देखो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, minus of del U by del X I K minus of del U by del Y J K. कितना हो जाएगा? Minus of two X I K minus of two Y J K हो गया। ये तो देखो फोर्स का फॉर्मूला हो गया, सिंपल डिफरेंशिएशन कर दिया अपन ने पार्शियल वाला। उसका इसमें वैल्यू डाल दो तो माइनस ऑफ टू एक्स की वैल्यू कितनी डालोगे? Two, minus of two Y की वैल्यू माइनस थ्री जे के। तो आपके पास आंसर क्या हो जाएगा? Minus of four I plus six J cap. तो minus four I plus six J cap अपना थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, तो ट्वेंटी फिफ्थ का कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया अपना। उसके बाद आते हैं अपन ट्वेंटी सिक्स पे, नोट कर लें एक बार इसका सॉल्यूशन। ट्वेंटी सिक्स में बात करें तो कंजर्वेटिव फोर्स और पोजीशन का ग्राफ गिवन है, आपको स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन बतानी है। देखो स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन के लिए, कोई भी इक्विलिब्रियम पोजीशन के लिए पहली कंडीशन क्या है कि एफ नेट जीरो होना चाहिए। एफ नेट जीरो कौन कौन सी पोजीशन हो रहा है? बी पे और डी पे, ठीक है। इसके अलावा तो कोई इक्विलिब्रियम पोजीशन है ही नहीं इसमें, है ना। अब बी और डी में भी अगर कंपेयर करें तो फिर देखो ये जो नेगेटिव एरिया है ना, देखो कंजर्वेटिव फोर्स के लिए क्या होता है, जो डेल्टा यू होता है वो होता है minus of work done by conservative force, यानी कि minus F dot D X, है ना। अब माइनस, ये तो फॉर्मूला का है, जैसे बी और डी की बात करें for B to D, B to D ये वर्क भी तो नेगेटिव आएगा क्योंकि एरिया नेगेटिव आ रहा है, है ना। तो नेगेटिव एरिया होने की वजह से ओवरऑल वर्क क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि जो डी की पोटेंशियल एनर्जी है वो बी से ज्यादा है। इसका मतलब U D greater than U B, अब देखो दोनों इक्विलिब्रियम पोजीशन है, लेकिन जिसपे पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी उसको अपन क्या बोलेंगे, स्टेबल इक्विलिब्रियम। तो इसका मतलब यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी है मिनिमम और इस पे पोटेंशियल एनर्जी वापस क्या है, मैक्सिमम। तो इसका मतलब बी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा स्टेबल और डी क्या हो जाएगा, अनस्टेबल। अगर अनस्टेबल पूछते तो आपका आंसर डी होता, लेकिन स्टेबल पूछा है ना, स्टेबल पूछा है इसलिए आपका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। ठीक है, तो 26 का सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अपना, इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा। फिर उसके बाद आते हैं हम 27 पे। 27 में बात करेंगे, आपको यहाँ पे पी नॉट कांस्टेंट पावर दिया हुआ है, है ना, व्हीकल की स्टार्ट करता है मोशन, स्पीड एक्स डिस्टेंस के बाद कितनी होगी। तो देखो पावर क्या होता है बेटा, इंस्टेंटेनियस पावर होता है F dot V, that is P naught. F को मैं लिखूंगा M into A V P naught. अब डिस्टेंस एक्स की बात करना है तो इसको देखो एक्सेलरेशन को ये वाला फॉर्मूला लिख दो, v d v by d x वाला, तो v square dot d v बराबर P naught upon M dot d x. अब देखो जो कांस्टेंट है उसको तो बाहर निकाल लो, ये हो जाएगा जीरो से v, है ना, और ये हो जाएगा जीरो से x। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, v cube by three, limit लगाओगे जीरो से v, P naught upon m x zero से x। तो लिमिट के बाद आपका आंसर कितना हो जाएगा, v cube by three is P naught upon m into x. तो ये हो जाएगा v बराबर P naught, three P naught upon m x, और इस पूरे की पावर क्या आएगा बेटा, वन बाई थ्री। तो इस पूरे की पावर वन बाई थ्री, मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो गया ट्वेंटी सेवन में। ओके बेटा, तो ट्वेंटी सेवन का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर आते हैं ट्वेंटी एट पे। ट्वेंटी एट में सेकंड हैंड जो है वो क्लॉक का वो कितना है, वो आपको ट्वेंटी सेंटीमीटर लेंथ का दिया हुआ है। देखो इसकी लेंथ आपको ट्वेंटी सेंटीमीटर गिवन है और इसमें जो टिप है ना उस टिप की स्पीड पूछी गई है। तो ये मान लो पी पॉइंट मान लेते हैं अपन इसकी टिप को, है ना, यहाँ पी पॉइंट एक, इस पी पॉइंट की स्पीड पूछी है। देखो हमें पता है सेकंड हैंड जो है वो एक कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूम रहा होता है, तो ओमेगा क्या हो जाएगा, ओमेगा हो जाएगा, एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है इसको, सिक्सटी सेकंड, एक मिनट में लगता है ना एक चक्कर सेकंड हैंड का। तो v ये हो जाएगा रेडियन पर सेकेंड। तो v क्या हो जाएगा, ओमेगा इंटू एल, ओमेगा कितना हो जाएगा टू पाई बाय सिक्सटी और एल कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर, और ये रेडियन पर सेकेंड में आ रहा है, है ना। इसमें भी चाहो तो पीछे लिख देना रेडियन पर सेकेंड। तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा forty pi by sixty, two pi by three centimetre per second, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा two pi by three centimetre per second, यानी कि अपना ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा इसका फर्स्ट ऑप्शन 28 का। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर उसके बाद आते हैं हम हमारे 29 क्वेश्चन पे। 29 क्वेश्चन में एक पार्टिकल जो है वो स्टार्ट करता है circular motion with uniform acceleration, है ना। It gain angular velocity 2 pi radian per second in 4 second starting from rest. Average angular velocity for this time interval. देखो 4 सेकंड के लिए एवरेज, देखो अल्फा अगर कांस्टेंट होना तो ओमेगा एवरेज जो है उसको आप ऐसे लिख सकते हो, omega initial plus omega final by 2, और इन वेक्टर फॉर्म होता है, है ना। तो देखो अब यहाँ पे ओमेगा इनिशियल कितना है 0, ओमेगा फाइनल कितना है 2 पाई डिवाइड बाय 2। तो मेरा आंसर यहाँ क्या हो जाएगा ओमेगा एवरेज का पाई रेडियन पर सेकेंड। ये मेरा आंसर हो गया ओमेगा एवरेज के लिए पाई रेडियन पर सेकेंड। 29 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो करेक्ट हो जाएगा। क्यों कंफ्यूजन बेटा इसमें, नोट कर लें इसको। अगला थर्टी क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन में आपको एंगुलर डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है और आपको ये बताना है कि कौन सा वो टाइम होगा जब ये एक इंस्टेंट के लिए रेस्ट पे आ जाएगा। तो देखो जब ये एक इंस्टेंट के लिए रेस्ट पे आएगा तो थीटा बराबर A minus of B T plus C T square. इसको आप डिफ्रेंशिएट करो तो ओमेगा निकाल लो, कितना हो जाएगा zero minus of B T का वन, सी और टी स्क्वायर का टू टी, तो ये कितना हो जाएगा two C T minus of B T. This is what omega. अब ये बोल रहे हैं कि ओमेगा कब वो एक इंस्टेंट के लिए रेस्ट पाएगा, तो ओमेगा जीरो, सॉरी बी के साथ टी थोड़ी है, हाँ two C T minus of B zero, तो टाइम कितना हो जाएगा B by two C, B by two C यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया थर्टी का। ओके बेटा, इसके बाद आएंगे आप हमारे थर्टी वन नंबर क्वेश्चन पे। थर्टी वन क्वेश्चन में पार्टिकल मूव कर रहा है constant angular velocity circular path में, ratio of average acceleration to instantaneous acceleration of particle after half revolution will be. तो आधे चक्कर के बाद, है ना, अब देखो पार्टिकल ने कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी दिया हुआ है, पहली चीज ये ध्यान रखना, ठीक है, आधा चक्कर उसने कवर कर लिया, ठीक है, तो यहाँ से मान लो t बराबर जीरो से चलना शुरू करेगा, t time बाद उसका आधा चक्कर पूरा हो जाएगा, ठीक है। आधे चक्कर बाद उसकी स्पीड में इतना चेंज आ जाएगा ना भाई, स्पीड में तो चेंज नहीं आएगा, एक्चुअली वेलोसिटी में चेंज आएगा स्पीड की डायरेक्शन की वजह से, है ना। तो इस केस में अब देखो वो पूछ रहे एवरेज एक्सेलरेशन। एवरेज एक्सेलरेशन आप कैसे बताएंगे? एवरेज एक्सेलरेशन के लिए हम लिखते हैं delta v by delta t. Delta v कितना हो जाएगा बेटा इस केस में, v final minus v initial by delta t. V final को चलो मैं माइनस we लिख लेता हूं, इनिशियल को मैं प्लस we लिख लेता हूं। टाइम कितना लगा, पाई आर, आधा चक्कर लगाया ना v speed से, इतना टाइम लगा होगा। तो ये कितना हो जाएगा, minus of two v square upon pi r. इसमें भी खाली वैल्यू की बात कर रहे हैं अपन, है ना। तो इस केस में भाई क्योंकि कौन सा आधा चक्कर है तो पता ही नहीं है ना, तो अपन खाली मॉड की बात करेंगे। तो two by pi v square upon r. अब we square upon are क्या है, ये है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो हमें ये पता है कि जब पार्टिकल, अ, सर्कुलर पाथ में कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता है तो उसके पास केवल कौन सा एक्सेलरेशन होता है, सेंट्रीपिटल। तो टी टाइम बाद उसका इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन जो है वो एक्चुअली उसके सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जितना ही तो है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा average acceleration two by pi of centripetal acceleration. अब एवरेज एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, टू बाई पाई। और जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वही क्या है, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। तो एवरेज और ए इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा बेटा इसमें, टू बाई पाई। मेरा answer number two, option number two जो है वो करेक्ट हो गया, ट्वेंटी वन का थर्टी वन का टू। ओके बेटा, फिर आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन पे। थर्टी टू पूछा सर्कुलर मोशन में, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में क्या होगा। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन वो होता है जिसमें अल्फा जीरो होता है, है ना। अब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के पैरामीटर देखो, मैं इधर लिख देता हूं, alpha zero, omega constant, kinetic energy constant, बाकी जितने भी वेक्टर क्वांटिटी लीनियर मोशन की, मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड या एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड, ये मैग्नीट्यूड तक तो कांस्टेंट रहते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। बट ध्यान रखना वेलोसिटी कांस्टेंट होने की वजह से एक एटी जो होता है ना टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, वो हमेशा जीरो होता है। अब देखो उन्होंने क्या बोला है, velocity of particle remains constant. Velocity की बात करी उन्होंने, स्पीड की थोड़ी बात करी। वेलोसिटी एज ए वेक्टर तो चेंज होता है ना, क्योंकि वेलोसिटी देखो कैसे चेंज होती है, ये देखो इधर इधर, ये वेलोसिटी कभी इधर है कभी इधर है, ये माइनस we आई केप, ये प्लस वी जे केप, तो इसका मतलब वेलोसिटी चेंज कांस्टेंट नहीं रहेगी, ये गलत हो गया। एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं रहेगा, वही direction wise. Acceleration of particle zero, ये भी गलत है क्योंकि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन तो है ना उसके पास। और एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है, ये बात तो सही है। तो 32 में फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा कि एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है, कोणीय वेग नियत रहता है। ओके, 32 का फोर्थ ऑप्शन। फिर हम आते हैं हमारे 33 नंबर के क्वेश्चन पे। 33 नंबर क्वेश्चन जो है उसमें आपको दिया हुआ है कि जो इंस्टेंटेनियस सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है एसी बराबर लैम्डा टी स्क्वायर, तो इंस्टेंटेनियस पावर जो डिलीवर होगी ऑब्जेक्ट को बाय ऑल फोर्सेस। देखो एक चीज हमेशा ध्यान रखना बेटा, पावर जो होता है ना, देखो दो तरह के फोर्स होते हैं, एक तो होता है सेंट्रीपिटल, एक होता है टेंजेंशियल, ठीक है, और इसकी वेलोसिटी इस तरफ होती है। पावर क्या होता है बेटा, एफ और वी का डॉट प्रोडक्ट होता है। तो आप चाहो तो टेंजेंशियल से वेलोसिटी को डॉट प्रोडक्ट कर दो, भाई दोनों फोर्सेस से करोगे ना, भाई जितने ही फोर्स होते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट में सर्कुलर मोशन के दौरान वो दो तरह काम करते हैं, तो टेंजेंशियल या सेंट्रीपिटल। तो टेंजेंशियल वाले में तो पावर चलो आ जाएगी, है ना, एफ टी और वी, ये हो जाएगा अपने पास टेंजेंशियल वेलोसिटी कॉस जीरो, जीरो या वन एटी ये होता है इसमें तो, लेकिन ये क्या हो जाएगा F C V cos ninety, cos 90 degree की वजह से ये वाला फैक्टर तो हमेशा जीरो आएगा, मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स कभी भी कोई पावर प्रोवाइड नहीं करता। तो बचा कौन, टेंजेंशियल। टेंजेंशियल में क्या आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा F T M into A T V, ठीक है, ये पावर हो जाएगी। अब ए टी मुझे फाइंड करना, तो देखो ए सी क्या दिया हुआ है, ए सी बराबर lambda T square V square by R lambda R T square, this is V square, ठीक है। तो इस केस में आ जाएगा अपने पास v बराबर root of lambda R T, तो dv by D T क्या हो जाएगा इस केस में, रूट ऑफ लैम्डा आर। तो यहां वैल्यू डालो m root of lambda R और ये हो जाएगा रूट ऑफ लैम्डा आर।
M lambda R T, ये आ जाएगा पावर। तो ये मेरा आ जाएगा थर्ड ऑप्शन कि जो इंस्टेंटेनियस पावर होगी किसी भी इंस्टेंट पे वो इस तरह से गिवन होगी, है ना। ध्यान रखना पावर, ध्यान रखना केवल सेंट्रिपिटल फोर्स की वजह से नहीं होती है, उसकी पावर जीरो होती है। टेंजेंशियल फोर्स अगर वेलोसिटी की डायरेक्शन में तो पॉजिटिव पावर, टेंजेंशियल फोर्स अगर वेलोसिटी के अपोजिट है तो नेगेटिव पावर, है ना। बस ये दो केस बनते हैं। अगला आता है, तो एक बार आप इसका सॉल्यूशन नोट कर लें बेटा, है ना, वीडियो पॉज कर लें। थर्टी फोर, थर्टी फोर में देखो आपको क्या दिया हुआ है, particle move in circular path, speed जो है वो टी बाई टू से गिवन है आपको। Net instantaneous acceleration after it is covered a quarter circle. देखो जब इसने क्वार्टर सर्किल कवर किया यहां से टी बराबर जीरो से जितना भी टाइम लगा होगा क्वार्टर सर्किल चलने में, तब तक आपको बताना है, क्या बताना है, नेट इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। इंस्टेंटेनियस मतलब इस इंस्टेंट पे एक्सेलरेशन कितना है, तो उसके लिए मुझे इस इंस्टेंट के सेंट्रीपिटल और इस इंस्टेंट पे टेंजेंशियल दोनों एक्सेलरेशन बताने पड़ेंगे, है ना। अब देखो v जो है वो कितना दिया हुआ है, t by two, A T बराबर क्या होता है, dv by D T, तो ये हो जाएगा वन बाई टू। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन तो हो गया वन बाई टू, है ना। अब सेंट्रीपिटल क्या होता है, v square upon are, तो we square यानी कि t by two का स्क्वायर अपॉन are, यानी कि t square by four R. अब इसमें ये बोल रहे कि half acceleration, one fourth quarter circle जो है, तो थीटा जो है वो कितना हो जाएगा, हाफ, या इसको डिस्टेंस से कर लेते चलो, है ना, डिस्टेंस अलोंग सर्कुलर पाथ क्या हो जाएगा, U T plus half A T square. अब देखो ये डिस्प्लेसमेंट सर्कुलर पाथ करोगे तो ये भी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हो जाएगा। You initial zero है, ये कितना है टू पाई are का वन फोर्थ, क्योंकि एक चौथाई सर्किल पूरा किया ना। You initial zero था, हाफ ए टी कितना हो जाएगा, ए टी हो जाएगा इस केस में one by two T square, ठीक है। तो टी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी वो देखो आप, वन बाई टू से ये वन बाई फोर खत्म हो गया, है ना, तो टी आएगा आपके पास टू पाई are root में, है ना। तो इसको जब आप यहाँ सॉल्व करोगे, टी स्क्वायर की वैल्यू डालोगे, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो ये वैल्यू आएगी आपके पास टी स्क्वायर की वैल्यू टू पाई are four R. तो ये कितना आ जाएगा बेटा, पाई बाई टू, मतलब centripetal acceleration pi by two और टेंजेंशियल जो है इतना, तो ए नेट कितना हो जाएगा बेटा, A C square plus A T square. अब देखो वन बाई टू तो दोनों में आ रहा है ना, इसमें वन बाई टू, इसमें वन बाई टू, तो वन बाई टू कॉमन ले लो, तो one by two common, A C में क्या बचेगा, साथ में पाई स्क्वायर बच जाएगा और इसमें क्या बचेगा वन का स्क्वायर, तो one by two root one square plus pi square metre per second square. Third option अपना करेक्ट हो गया। तो देखो आपको पहले v से ए टी निकालना है, ए टी से फिर ए सी निकालना है, और ए सी में जो टाइम की रिक्वायरमेंट है उसको यहाँ से पूरा कर लो कि सर्कुलर पाथ के अलोंग जो डिस्प्लेसमेंट है वो ले लो, है ना। अब देखो इसको डिस्प्लेसमेंट से कंफ्यूज मत होना है ना, क्योंकि हम सर्कुलर पाथ के अलोंग डिस्टेंस को इस इक्वेशन में पुट कर रहे हैं, तो यहाँ इसीलिए मैं टेंजेंशियल एक्सेलरेशन पुट कर पा रहा हूँ, है ना भाई। डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस ऐसे सर्कुलर फॉर्म में, तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी तो हर इंस्टेंट पे डिस्प्लेसमेंट के अलोंग ही है ना। देखो ऐसे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी तो अपनी डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट के साथ साथ चेंज कर रहा है, ओके। तो इस तरह से सर्कुलर पाथ के अलोंग, ऐसे मान लो कि आपने सर्किल को ऐसे खोल के एक सीधी लाइन बना दिया, तब तो इक्वेशन यूज कर सकते थे ना अपन, वैसे यूज किया है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट होता है सर्कुलर मोशन के इस टाइप के क्वेश्चन करने का, ओके बेटा। तो 34 क्वेश्चन का आंसर नंबर थर्ड हो जाएगा। I hope आप लोगों ने सही किया होगा। आगे बढ़ते हैं हमारे 35 क्वेश्चन पे, एक बार इसको नोट कर ले बेटा वीडियो पॉज करके। 35 में आपको एक पार्टिकल जो है वो सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है रेडियस are में, such that centripetal acceleration and tangential acceleration at every instant same होंगे। तो देखो ए टी और ए सी हर इंस्टेंट पे सेम है। ए टी क्या होता है, D V by D T. अब D V by D T काम में लूं या V D V by D X काम में लूं, तो देखो यहाँ पे कुछ डिस्टेंस के बारे में उन्होंने बात की, डिस्टेंस दिया हुआ ना एस, तो V D V by D S काम में ले लूंगा यहाँ पे, ताकि मेरा जो आंसर है वो बन जाए V D V by D S V square upon R. तो एक वी से एक वी काट दो, D V upon V D S upon R, zero से एस, ये we not से V, L N V one upon V का इंटीग्रेशन we not से वी तक वन अपॉन are, और डी एस का इंटीग्रेशन जीरो से एस तक, तो क्या हो जाएगा L N V minus L N V naught S zero से एस, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा बेटा आपका, ये हो जाएगा L N V by V naught S by R, तो v बराबर v naught e to the power s by r। मेरा थर्ड ऑप्शन जो है वो यहाँ करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? तो टाइम के साथ जो है वो स्पीड बढ़ती जाएगी, डिस्टेंस कवर करने के साथ साथ स्पीड बढ़ती जाएगी, ऐसा केवल अपने थर्ड ऑप्शन में ही बन रहा है, ठीक है। तो अपना ये आंसर सही हो गया। बच्चों हम आते हैं हमारे 36 क्वेश्चन पे। 36 क्वेश्चन में देखो आपको यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट जो है वो we speed से अलोंग एक्स एक्सिस मूव करता हुआ दिया हुआ है। आपको बताना है कि जब ये ऑब्जेक्ट बी डी कोमा जीरो पे है तो इसकी एंगुलर स्पीड ए पॉइंट के अबाउट कितना होगा। तो देखो सिंपल सा कंसेप्ट क्या होता है, जिस पॉइंट के अबाउट आपको स्पीड बतानी है उससे एक पोजीशन वेक्टर बना दो और इस v का परपेंडिकुलर कंपोनेंट ले लो, बस इतना सा करना होता है, है ना। तो v का परपेंडिकुलर कंपोनेंट जो है वो आपको लेना है। तो ओमेगा रिलेटिव का फॉर्मूला क्या है, आप जैसे आपको b की स्पीड बतानी है a के रिलेटिव, तो b की परपेंडिकुलर स्पीड ले लो, a की परपेंडिकुलर स्पीड ले लो और डिवाइड बाय उनके पोजीशन वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड उसे डिवाइड करके मोड ले लो। देखो b की इसके परपेंडिकुलर स्पीड क्या होगी, देखो पूरी स्पीड v तो इस तरह से है ना, और ये एंगल इस ट्रायंगल का 45 बनेगा तो ये भी एंगल 45 बनना चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा, v perpendicular कितना हो जाएगा, v cos 45 minus ये जीरो, और ये कितना हो जाएगा रूट टू डी, आर की वैल्यू रूट टू डी के इक्वल है ना, तो v by root two root two d यानी कि v by two D. अब v by two D वाले मेरे पास दो ऑप्शन है, फर्स्ट और फोर्थ, तो सही कौन सा होगा? तो देखो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज से चेक करेंगे तो देखो ये पोजीशन वेक्टर अभी तो यहाँ है, जब ये ऑब्जेक्ट यहाँ आएगा तो पोजीशन वेक्टर इतना हो जाएगा। अब ये पोजीशन वेक्टर किस सेंस में घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है ना, तो इसका मतलब मेरा आंसर हो जाएगा क्लॉकवाइज, फोर्थ ऑप्शन, 36 का फोर्थ ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन इसमें बेटा? तो ये बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है और रोटेशन चेक करना है तो कुछ टाइम बाद का पोजीशन वेक्टर बना के चेक कर लो कि किस तरफ रोटेट हुआ। अगर ऑब्जेक्ट यूं आ रहा होता तो पोजीशन वेक्टर ऐसे रोटेट होता, ठीक है। 37 में आपको एक कोनिकल पेंडुलम दिया हुआ है और उस कोनिकल पेंडुलम पे आपको क्या बताना है, टाइम पीरियड बताना है। तो देखो कोनिकल पेंडुलम जब इस तरह से किसी ऑब्जेक्ट को आप घुमाते हो तो इसमें ये एक एच हाइट होती है ना, मैं इसका बेसिक कंसेप्ट बताता हूँ। टेंशन जो यहाँ पे लगेगा उस टेंशन का एक component T cos theta balance किसको करता है, mg को, और टी साइन थीटा क्या प्रोवाइड करता है, प्रोवाइड करता है रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स। तो टी साइन थीटा जो है वो प्रोवाइड करेगा m omega square r. T cos theta किसको बैलेंस करता है, mg को, ठीक है। अब यहां से हम दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करें तो टेन थीटा बराबर क्या आ जाएगा, omega square r by g, ठीक है। तो ओमेगा क्या हो जाएगा, g tan theta by r. अब देखो जी टेन थीटा, आर का मतलब क्या था, एल कॉस थीटा, ठीक है, R sorry L sine theta हो जाएगा, है ना। तो ये अपने पास ओमेगा हो जाएगा। ओमेगा का मतलब क्या होता है, टू पाई बाई टी होता है ना। तो इस केस में देखो टी बराबर हो जाएगा two pi L sine theta upon g, sine theta by tan cos theta किसको लिख सकता हूं मैं, ये मैं लिखूंगा इसको, तो ये हो जाएगा टू पाई, साइन से साइन खत्म, root of L cos theta by g. अब देखो ये एल कॉस थीटा किसकी वैल्यू है, ये एल कॉस थीटा है एच की वैल्यू। भाई एच को तो आप एल कॉस थीटा लिखोगे ना, मतलब आपको चाहो तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद रख सकते हो, two pi root of h by g, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू पाई, बस अपना आंसर आ ही गया है, तो two pi L cos theta upon g, है ना। और ये पेंडुलम ऐसे वाला नहीं पेंडुलम, ये कॉनिकल पेंडुलम जो है वो यू घूमने वाला होता है, ठीक है। तो इससे आपको काफी इजीली समझ में आ रहा है कि हम किसकी बात कर रहे हैं। थर्टी सेवन के बाद आता है थर्टी एट। थर्टी एट में देखो दो ऑब्जेक्ट को आपने बांध के घुमाया है, तो आपको बताना है कि कौन सा टेंशन ज्यादा है। बिल्कुल सिंपल सा इस एम वन का एफबीडी बनाओ, टेंशन टी वन अंदर लगेगा, टी टू बाहर लगेगा, ठीक है। अब इसको सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए, सेंटर तो इसका इस तरफ है ना, तो सेंटर की तरफ नेट फोर्स रहे, है ना, उसके लिए टी वन को ज्यादा होना पड़ेगा टी टू से। भाई टी वन जब ज्यादा होगा टी टू से तभी तो इस एम वन को सेंट्रीपिटल फोर्स मिल पाएगा, मतलब एम वन पे लगने वाला नेट फोर्स सेंटर की तरफ होगा। तो मेरा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा कि T one greater than T two. Okay बेटा, ये थर्टी एट हो गया। इसका हम बात करते हैं थर्टी नाइन की। थर्टी नाइन में मासलेस रॉड जो है उसको हिंज किया हुआ है एक एंड पे, particle of mass M is attached to lower end, मतलब ऐसे रॉड है, है ना, उसको आपने ऐसे यूं मान के पार्टिकल को ऐसे घुमा रहे हो, ठीक है, वर्टिकल प्लेन में ऐसा पूरा चक्कर घूम जाना चाहिए। तो इस केस में सिंपल सा रोटेशन का कंसेप्ट है कि आप टॉप पॉइंट पर आने का उसकी स्पीड जीरो हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब टॉप पॉइंट पर आके वो रुक भी गया ना तो इनर्शिया की वजह से मान लेंगे आगे चला जाएगा। तो इस केस में सिंपल जो भी आप बॉटम पे स्पीड दोगे वीबी, वो किस में कन्वर्ट हो जाना चाहिए, एम जी डेल्टा एच। तो वीबी कितना हो जाएगा, तो root two g delta H कितना हो जाएगा बेटा इसमें टू एल, तो ये कितना हो जाएगा फोर जी एल। कौन सा ऑप्शन करेक्ट है बेटा इसका, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा थर्टी नाइन का। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर इसका आते हैं फोर्टी पे। फोर्टी में क्या है, string length fifty, one end fixed है, दूसरा पार्टिकल मास टू के जी का इससे अटैच किया हुआ है, ठीक है भाई।
अब ये बोल रहे बॉटम पॉइंट पे कितनी स्पीड दे ताकि ये एकदम टॉप पॉइंट पे पहुंच जाए। देखो रस्सी वाले केस में ना एल की वैल्यू तो है हाफ मीटर, तो बॉटम पॉइंट पे जो स्पीड आती है वो आती है root of five G L. ये रस्सी से बंधे ऑब्जेक्ट की सर्कुलर मोशन की कंडीशन है। फाइव जी का मतलब क्या हो जाएगा टेन, एल का मतलब क्या हो जाएगा हाफ, तो रूट ट्वेंटी फाइव सॉल्व करने पर आ जाएगा फाइव मीटर पर सेकेंड। देखो यूनिट में यहाँ खेल गए है ना, तो फाइव मीटर पर सेकेंड पे टिक करना है, बाकी पांच सेंटीमीटर भी दिया वहां पे ऐसे तो ठीक है। तो फाइव मीटर पर सेकेंड वाला अपना थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा फोर्टी का। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो फोर्टी का थर्ड ऑप्शन करेक्ट। ओके बेटा, नोट कर ले एक बार यहां तक। उसका आते हैं हम हमारे फोर्टी वन क्वेश्चन पे। फोर्टी वन क्वेश्चन भी इसी का एक पार्ट है। फोर्टी वन क्वेश्चन बोला कि speed of bottom ten metre per second, top point पे स्पीड कितनी होगी। देखो half M V B square अगर आपने प्रोवाइड कर दिया तो उसका कुछ हिस्सा काइनेटिक के फॉर्म में बचा रहेगा, कुछ जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा किस फॉर्म में, पोटेंशियल में। एम से एम काट दो तो वी टी कितना हो जाएगा, V B square minus two G delta H, और डेल्टा एच कितना है ट्वेल्व। वी बी स्क्वायर कितना था आपके पास, वी बी स्क्वायर आपका टेन मीटर पर सेकेंड दिया है, तो ten metre per second two G two into one by two, तो कितना हो जाएगा, जी की वैल्यू आप टेन लोगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी माइनस कर दो तो रूट एट्टी मीटर पर सेकेंड। तो आपका यहाँ आंसर क्या हो जाएगा इस वाले पार्ट का, इस वाले पार्ट का हो जाएगा root eighty metre per second. अपने फोर्टी वन का थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। ओके, फिर जो अगला फोर्टी टू ओबीसी का पार्ट है, उन्होंने पूछा है कि, कि जो फोर्टी वन क्वेश्चन है ना उसमें अगर आप टेम्परेचर ये डिफरेंस बताओगे बॉटम पॉइंट और टॉप पॉइंट के टेंशन का, तो टेंशन का डिफरेंस कितना आएगा। तो देखो जब ऑब्जेक्ट कंप्लीट करता है सर्कुलर पाथ को तो टॉप पॉइंट पे जब वो पहुंच जाता है तो टॉप पॉइंट पे पहुंचने के बाद उसकी स्पीड इस तरह से अगर हम दें तो टॉप पॉइंट पे स्पीड वीटी कितनी बची थी, रूट एटी। अब यहाँ पे जो डिफरेंस होता है tension at bottom minus tension at top, वो हमेशा कितना होता है सिक्स एम जी। अब देखो इसमें जो ऑप्शन है ना, बॉटम पॉइंट पे टेंशन जब आप सॉल्व करोगे सेंट्रीपिटल फोर्स की इक्वेशन लगा के, तो वो कितना आ जाएगा चार सौ बीस आएगा। टॉप पॉइंट पे जो टेंशन सॉल्व करोगे वो कितना आएगा, वो आएगा तीन सौ। तो इनका डिफरेंस कितना आ रहा है सिक्स एम जी के हिसाब से कैलकुलेट करोगे तो भी आपका आंसर कितना आ रहा है बेटा वन ट्वेंटी। और अगर आप इसको डिफरेंस को माइनस करके करोगे तो भी कितना आ रहा है, तो भी वन ट्वेंटी आ रहा है। ठीक है, क्योंकि दो किलो का ऑब्जेक्ट आपको दिया हुआ था ना इस केस में। ठीक है, इसका आता है फोर्टी थ्री और फोर्टी फोर दोनों सिमिलर वेराइटी क्वेश्चन है। देखो वस्तु पर आपको अभिलंब प्रतिक्रिया बल यानी कि नॉर्मल रिएक्शन बताना है, तो इस पे जो नॉर्मल रिएक्शन लगेगा वो सेंटर की तरफ लगेगा, एमजी अपोजिट लगेगा। तो बताओ एन माइनस एम जी क्या हो जाएगा, M V square upon R. तो एन क्या हो जाएगा, M G plus M V square upon R. यहाँ पे तो अपना कौन सा ऑप्शन हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया, M G plus M V square upon R. ये कौन सा वाला अपना 43, तो 43 का हो गया अपना सेकंड ऑप्शन। उसके बाद आते हैं 44 पे। 44 में देखो केवल आपने सरफेस का नेचर चेंज कर दिया, अब इसमें सेंटर जो है वो इस तरफ है, तो अब mg centre की तरफ है और नॉर्मल सेंटर से अवे है, तो इस केस में नॉर्मल माइन सॉरी अब इक्वेशन क्या बनेगी, mg minus normal बराबर mv square upon R, तो mg minus n बराबर, तो n क्या हो जाएगा बेटा इस केस में, आप इसको अगर माइनस करोगे तो mg minus M V square by R, ये मेरा हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन इसका भी 44 का।
44 के बाद आते हैं बच्चों हमारे 45 क्वेश्चन पे। 45 क्वेश्चन आपको बोल रहा है minimum safe speed on a banked turn, जिसका बैंकिंग एंगल थीटा है, फ्रिक्शन कोएफिशिएंट म्यू है, रेडियस are है, उस पर मिनिमम स्पीड कितनी होगी, मिनिमम सेफ स्पीड। तो मिनिमम सेफ स्पीड का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है अपने पास root R G tan theta minus mu one plus mu tan theta, अपना थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 45 का थर्ड, ठीक है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। 46 सेंट्रिपेटल फोर्स जो है वो 10 न्यूटन आपको दिया हुआ है, उस 10 न्यूटन सेंट्रल फोर्स के लिए आपको काइनेटिक एनर्जी कितनी है बताना है। तो हाफ एम वी स्क्वायर, देखो सेंट्रिपेटल फोर्स कितना होता है, M V square upon R, ये होता है सेंट्रिपेटल फोर्स, ये दिया हुआ है 10 newton, M V square R की वैल्यू दी हुई 10, तो एम वी स्क्वायर कितना हो जाएगा 100, काइनेटिक एनर्जी कितनी आएगी M V square by two, hundred by two, fifty joule, तो 50 जूल इसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। 46 का सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके, फिर इसका आएगा 47। 47 में object projected from ground with speed u at angle theta, आपको radius of curvature point of projection में बताना है। देखो ये यहाँ पे u और थीटा एंगल जो है वो ग्राउंड से दिया हुआ है, तो इस केस में g ऐसे लगता है तो हमें g का वो परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेना पड़ेगा, तो इधर से ये एंगल भी कितना बनेगा बेटा थीटा, तो ये g perpendicular कितना आएगा, a perpendicular आएगा g cos theta, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना हो जाएगा, देखो रेडियस ऑफ कर्वेचर का फॉर्मूला क्या होता है, नेट स्पीड का square upon perpendicular component of acceleration. Net speed कितनी है u, पूरी की पूरी स्पीड है अभी तो इस ऑब्जेक्ट के पास, और उसका परपेंडिकुलर कंपोनेंट एक्सेलरेशन का g cos theta. इसमें कई लोग क्या करते हैं, मिस्टेक करते हैं, u का कंपोनेंट कर देते हैं और g पूरा ले लेते हैं, वो गलत है। क्यों? क्योंकि आपको इस केस में हमेशा u net speed लेनी होती है और एक्सेलरेशन का परपेंडिकुलर कंपोनेंट करो जो वेलोसिटी, नेट वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो, ठीक है। तो यहाँ नेट वेलोसिटी तो इस तरफ थी ना u, तो इस नेट वेलोसिटी के जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट आएगा वही आपको यूज करना है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, u square upon g cos theta, fourth option correct हो जाएगा 47 में। ओके, उसके आता है इसी का अगला पार्ट कि टॉप पॉइंट पे रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा। देखो टॉप पॉइंट पे जो नेट स्पीड बचेगी वो क्या बचेगी, एक्स कंपोनेंट, यानी कि u cos theta, और यहाँ पे सारा का सारा एक्सेलरेशन ही परपेंडिकुलर है, तो इस केस में टॉप पॉइंट पे रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या आ जाएगा, u cos theta का स्क्वायर अपॉन g, यानी कि u square cos square theta upon g। Second option correct हो गया। ये 48 की बात कर रहा हूं मैं, तो 48 में कौन सा हो जाएगा बेटा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट। ओके, फिर उसके बाद आएगा अपना 49। 49 में कौन सा रिलेशन जो है वो करेक्ट है, आपको v linear velocity, r radius vector, omega angular velocity, alpha angular acceleration, at tangential acceleration और ac centripetal acceleration जो है वो दिया हुआ है। ठीक है, तो इनमें करेक्ट एक्सेलरेशन हो जाएगा। देखो v बराबर होता है ओमेगा क्रॉस r, ये ac होता है ओमेगा क्रॉस v, ठीक है, at होता है अल्फा क्रॉस r। ठीक है, तो अब देखो ये तो गलत है, ये भी गलत है, ये सही है, बस थर्ड ऑप्शन सही हो गया अपना। एटी बराबर अल्फा क्रॉस आर, we बराबर ओमेगा क्रॉस आर और एसी बराबर ओमेगा क्रॉस वी. ओके, तो ये अपना एसी मतलब सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन जो आप मेंशन किया हुआ था। और लास्ट सेंट्रिपिटल फोर्स की डायमेंशन क्या होती है, फोर्स जो है वो सिंपल सेंट्रिपिटल है, चाहे कोई से फोर्स हो, है तो फोर्स ना। फोर्स की डायमेंशन क्या होगी, सेंट्रिपिटल वाला हो चाहे टेंजेंशियल वाला हो, M one L one T minus two K G into metre per second square, यही तो होती है उसकी यूनिट, हर तरह के फोर्स की यही होती है। तो अपना ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बेटा इसका, ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका फोर्थ। ठीक है, M one L one T minus two fifty का फोर्थ हो गया। कोई कंफ्यूजन बेटा यहाँ तक कि आपका सेक्शन ए कंप्लीट होता है, जिसमें आपको सिंगल चॉइस क्वेश्चंस जो है वो फिलअप करने थे। नोट कर ले बेटा यहाँ तक। चलो बच्चों आते हैं हम हमारे इंटीजर वाले पार्ट पे। इंटीजर सेक्शन वाले क्वेश्चन में आपको point zero, zero point zero zero से नाइनटी नाइन पॉइंट नाइन नाइन तक आपको यहाँ पे रखना है। ठीक है, और चलो पहला क्वेश्चन, डिस्टेंस 5 मीटर मूव करता है स्ट्रेट पाथ में, 10 न्यूटन का फोर्स है, वर्क डन जो है वो फोर्स का कितना है 25 जूल। तो फोर्स ऐसे लग रहा होगा, डिस्प्लेसमेंट ऐसे लगा होगा, आपको एंगल पूछा है, तो एफ एस कॉस थीटा बराबर वर्क, एफ कितना है 10, डिस्टेंस कितना है 5, कॉस थीटा वर्क कितना है 25, तो उससे थीटा कितना आ जाएगा 60 डिग्री। तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, आपको एंगल क्या बताना है 60.00, आपका ये आंसर हो जाएगा इसका, है ना। सिंपल डिग्री में ऑप्शन पूछा था इससे। सेकंड, सेकंड पूछ रहे हैं कि आपने को ऑब्जेक्ट को यहां से छोड़ा तो ऑब्जेक्ट जब यहां तक आएगा तो वर्क डन बाय टेंशन और वर्क डन बाय ग्रेविटी का रेशियो बताना है लोअर मोस्ट पोजीशन तक आने में। देखो टेंशन हमेशा जो है ना वो इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर रहेगा, तो इसलिए वर्क डन बाय टेंशन हमेशा जीरो आएगा। टी जो है वो हमेशा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के परपेंडिकुलर है, इसलिए वर्क डन बाय टेंशन हमेशा जीरो आएगा। तो work done by tension, work done by gravity भी हमेशा ही जीरो आएगा, चाहे आप किसी भी इंटरवल के लिए ले लो, ठीक है। तो इस केस में आपका आंसर जो है वो इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि ऑब्जेक्ट कहाँ से कहाँ तक आ रहा है, क्योंकि टेंशन हर केस में ही जीरो वर्क करता है। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? इसके बाद आते हैं हम हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में आपको बताना दो सेकंड बाद दस केजी के ऑब्जेक्ट की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। तो देखो इसमें सिस्टम का कॉमन एक्सेलरेशन क्या है, थर्टी बाई फिफ्टीन टू। उस एक्सेलरेशन से सिस्टम कितना चलेगा, हाफ टू टी स्क्वायर, कितना चला चार। कितनी स्पीड गेन करेगा, u plus A T, zero plus A कितना है टू, टी कितना है टू, चार। स्पीड गेन करी चार, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ जाएगी, हाफ एम वी स्क्वायर। किसके लिए, काइनेटिक एनर्जी बी के लिए, तो बी का मास, बी की स्पीड लिख दो, हाफ टेन फोर का स्क्वायर, तो ये आएगा आंसर 80 जूल। तो आपका आंसर क्या बन जाएगा इसमें, 80 जूल। तो 80 मतलब कि 80.00, ये आपका आंसर हो गया। फोर्थ में आपको बोला है कि एक ऑब्जेक्ट को 10 मीटर की, अ, 10 केजी का ऑब्जेक्ट उसको इनिशियल हाइट 10 मीटर से you speed से फेंका है, the work done by gravity during complete projectile motion
to the ground. देखो ऑब्जेक्ट जो है वो ग्राउंड तक की अगर प्रोजेक्टाइल मोशन कंप्लीट करता है तो इस दौरान ग्रेविटी का टोटल वर्क कितना होगा। तो देखो ग्रेविटी का जो टोटल वर्क है वो हमें बताना है। इस ऑब्जेक्ट पे हवा के दौरान तो एक ही फोर्स लग रहा है ना, वर्क डन बाय ग्रेविटी क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ डेल्टा यू, यही होगा, है ना। या आप डेल्टा के से भी कर लोगे तो भी वही चेंज आएगा, जो भी पोटेंशियल में लॉस होगा वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो minus of M G H, gravity का वर्क यहाँ, अ, sorry work done by gravity है ना, तो ग्रेविटी का वर्क इस दौरान क्या आ रहा है, अ, work done by gravity during complete projectile motion is x joule. हाँ, तो वर्क डन बाय ग्रेविटी जो है वो कितना हो जाएगा, एम जी एच। भाई एम जी फोर्स भी नीचे की तरफ ही लग रहा है ना इस केस में, तो एम जी फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है और उस केस में भी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट कर लो, फोर्स डिस्प्लेसमेंट, तो एम जी का तो ग्रेविटी का फोर्स, डिस्प्लेसमेंट कितना आया एच का, और फाइनल जो डिस्प्लेसमेंट हो ग्रेविटी डायरेक्शन में एम जी एच, तो एम जी एच, एम कितना दस, दस नहीं दस नहीं नाइन पॉइंट एट दिया हुआ, देखो मेंशन किया हुआ तब तो आपको लेना पड़ेगा 9.8 ही, तो आपका आंसर क्या आएगा 980
ठीक है, तो 980 जूल। अब आपको पूछा है कि x joule हो तो x by ten की वैल्यू बतानी है, तो x कितना है 980, तो x by ten कितना होगा 98, तो 98.00 आपका ऑप्शन बन जाएगा इसमें। ठीक है बेटा, फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ का 98। फिर आता है फिफ्थ। फिफ्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि टेंशन का वर्क डन कितना होगा। देखो टेंशन जो है वो बी को तो रोकने की कोशिश कर रहा है, टेंशन ए को चलाने की कोशिश कर रहा है। मान लो कि ये पूरा सिस्टम जो है वो डिस्प्लेसमेंट इतना आया, इसको डिस्प्लेसमेंट एस मिला और इसको भी एस मिला, भाई दोनों साथ साथ चलेंगे। तो ये टेंशन जितना ए पे पॉजिटिव वर्क करेगा उतना ही बी पे नेगेटिव वर्क भी तो करेगा ना। टेंशन का नेट वर्क आएगा टी एस कॉस 180 और ये आएगा टी एस कॉस 0, तो ये वर्क क्या आ जाएगा माइनस टी एस, ये वर्क क्या आ जाएगा प्लस टी एस, तो नेट कितना हो जाएगा, नेट हो जाएगा जीरो। इसका मतलब टेंशन पूरे सिस्टम पे नेट वर्क डन क्या करेगा इसमें जीरो, तो आपका आंसर आएगा 0.000। ठीक है, ये फिफ्थ का ऑप्शन हो गया अपना। सिक्स्थ की बात करते हैं। सिक्स्थ में आपको यहाँ पर फोर्स और पोजीशन दिया, दो सेकंड का वर्क पूछा। देखो एफ डॉट डी आर यही होता है ना, भाई पोजीशन चेंज को डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। एफ कितना है three T I K plus five J K, D R कितना है two times of two T minus पांच आई केप, और ये इधर आई केप और ये इधर जे केप है ना, तो इस केस में ये जे केप आ जाएगा और ये आई केप आ जाएगा। ठीक है, अब इस केस में देखो two T three T I cap और two T square I cap, तो ये कितना हो जाएगा थ्री टी और ये four T dot D T, यहाँ पे डी टी भी आएगा ना साथ में, टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन करोगे तो, तो ये कितना हो जाएगा twelve T cube by three. तो इस केस में आपका आंसर जो है वो बनेगा four T cube. T cube कितना हो जाएगा अपने पास, टी क्यूब हो जाएगा अपने पास, टी क्यूब हो जाएगा इस केस में कितना टाइम दिया दो सेकेंड, तो दो की पावर तीन बाई थ्री, तो ये चार आ गया ना, सॉरी अब तो चार आ गया, तो चार और आठ बत्तीस जूल आपका आंसर बन जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर उसके बाद सेवंथ, सेवंथ में आपको देखो यहाँ पर uniform chain mass m length L is hanging with a peg, now it lower end is raised up and attached with peg. मतलब आपने इस चेन को जो है ना ऐसे उठा के लोअर एंड को उठा के आपने ऐसा ऐसा अटैच कर दिया, ठीक है, मतलब इसी खूंटी पे इसको टांग दिया, ठीक है। तो अब ये बोल रहे हैं कितना इसमें वर्क डन करना पड़ेगा। देखो धीरे धीरे उठाने मतलब सेंटर ऑफ मास पहले यहाँ था, अब सेंटर ऑफ मास ये टोटल लेंथ अगर एल बाई टू है तो सेंटर ऑफ मास की हाइट तो एल बाई फोर होगी ना, तो work done by एक्सटर्नल फोर्स क्या होता है, delta U plus delta K. अब देखो पोटेंशियल एनर्जी में कितना चेंज आया, हाइट ऑफ सीएम जितना बढ़ेगी वही चेंज आया। स्लोली का मतलब क्या होता है, डेल्टा के जीरो होता है, तो ये कितना हो जाएगा एम जी एच सी एम कितना हो जाएगा एल बाई फोर, तो ये कितना हो जाएगा M G L by four. तो इसका मतलब एन की वैल्यू क्या है, एन की वैल्यू जो है वो फोर है। आपसे पूछा है टेन एन, टेन एन की वैल्यू क्या है फोर्टी, तो फोर्टी जो है वो टेन एन की वैल्यू जाएगी सेवंथ में, ठीक है। अगला आता है एट्थ क्वेश्चन। तो एट्थ क्वेश्चन की बात करें, एट्थ क्वेश्चन में आपको देखो एक ऑब्जेक्ट पे फ्रिक्शन फोर्स का ग्राफ दिया हुआ है कि एक ऑब्जेक्ट जो है वो x बराबर जीरो पे चल रहा था, x बराबर चार तक आया है ना, यहां से यहां तक उसकी इनिशियल स्पीड u कितनी थी टेन, तो बाद में उसकी स्पीड x बराबर चार पे कितनी हो जाएगी, ठीक है। तो देखो हमें पता है फ्रिक्शन का वर्क डन क्या होता है, नेगेटिव है ना, तो वर्क डन बाय ऑल क्या होता है डेल्टा के। अभी ऑब्जेक्ट जब चल रहा होगा यहाँ पे तो इस पे कितने फोर्स लग रहे होंगे, नॉर्मल mg और इधर से फ्रिक्शन। तो देखो नॉर्मल का वर्क तो क्या हो जाएगा जीरो, mg का वर्क भी क्या हो जाएगा जीरो, और फ्रिक्शन का वर्क क्या हो जाएगा negative, K final minus K initial, ठीक है। तो स्पीड आपको बताना है फोर सेकेंड बाद, ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा जीरो, ये एरिया कितना हो जाएगा हाफ, पैरेलल साइड का सम, ये वाली साइड कितनी है फोर, ये वाली साइड कितनी है टू, तो half four plus two into ten. K final कितना था, काइनेटिक एनर्जी फाइनल जो है वो दो केजी का ऑब्जेक्ट है ना, हाफ टू टेन का स्क्वायर, और ये माइनस में half two V square minus ten square, ऐसे कर देता हूँ इसको मैं। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास छः दो तीन तीस माइनस का तीस, हाफ से खत्म हो जाएगा, बराबर V square minus of hundred. तो we square कितना, वी कितना हो जाएगा रूट ऑफ सेवेंटी, तो रूट ऑफ सेवेंटी से मेरा एन कितना हो जाएगा इस केस में, एन हो जाएगा सेवेंटी एट का आंसर, ठीक है। उसके बाद आता है नाइन्थ। नाइन्थ क्वेश्चन में आपका फोर्स जो है वो आपको दिया हुआ है X I K plus X Y J K. Object को आप मूव करवाते हो ओरिजिन से पहले टू कॉमा जीरो पे और फिर टू कॉमा जीरो से टू कॉमा टू पे, मतलब पहले ऑब्जेक्ट ए से आ रहा है और फिर ऑब्जेक्ट ए से जा रहा है, ओ से ए और ए से बी। तो देखो सबसे पहले आप है ना ओ से ए का वर्क निकाल लो, है ना। ओ से ए के लिए क्या हो जाएगा F X dot D X plus F Y dot D Y. अब एफ एक्स कितना हो जाएगा इस केस में, एफ एक्स हो जाएगा टू कॉमा, एफ एक्स कितना दिया हुआ आपको, x dot d x, x y dot d y. अब देखो इस केस में जब ऑब्जेक्ट ओ से ए आ रहा है तो ओ से ए के लिए अब यहाँ कुछ चीजें सॉल्व कर लेते हैं। एक्स जो है वो जीरो से लेके टू तक चेंज हो रहा है, इसका मतलब डी एक्स तो नॉन जीरो है, बट वाई तो कांस्टेंट है ना, इसका मतलब dy कितना आएगा, जीरो। dy zero होने की वजह से ये पूरी टर्म तो हो जाएगी जीरो। इसको आप इंटीग्रेट कर दो बस एक्स स्क्वायर बाई टू और लिमिट लगा दो जीरो से टू, तो आपका ये तो आ जाएगा टू का square by two minus zero का स्क्वायर भी, तो कितना आ जाएगा टू जूल। तो एक आ गया आपका आंसर। फिर इसके बाद आपको फिर ए से बी भी तो लाना है, तो ए से बी के लिए देखना, अब ए से बी के लिए देखो x की वैल्यू कंटिन्यूअसली कितनी है, x की वैल्यू कंटिन्यूअसली टू है, इसका मतलब dx कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि x तो चेंज हो नहीं रहा है। फिर उसके बाद आएगा ए बी की वैल्यू है ना, अब देखो x इसमें y, अ, जो है वो जीरो से टू चेंज हो रहा है ना, तो dy कितना हो जाएगा इस केस में नॉन जीरो। तो अब इसमें आप जब वर्क निकालोगे तो x डॉट डी एक्स, वो तो x component का वर्क है, x y dy ये इधर आ जाएगा, ये चीज जीरो हो जाएगी, इधर से x बाहर आ गया y dot d y, x बाहर क्यों आया क्योंकि x constant था ना, तो ये आ जाएगा अपने पास जीरो टू और इसका हो जाएगा y square by two zero से टू, तो ये कितना हो जाएगा फोर जूल। तो टोटल वर्क कितना आ जाएगा मेरे पास, W net ये आ जाएगा टू प्लस फोर यानी कि सिक्स, सिक्स जूल नेट वर्क आ जाएगा। तो n की वैल्यू कितनी आ रही है, n की वैल्यू आ रही है सिक्स, मुझे पूछा गया है फाइव एन, फाइव एन यानी कि थर्टी। कोई कंफ्यूजन इसमें बच्चों? आते हैं हमारे दसवें क्वेश्चन पे। दसवें क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक पानी का पंप जो है वो साठ लीटर पानी को प्रति मिनट पचास मीटर की हाइट तक लेके जाता है और पानी साथ में दस मीटर प्रति सेकंड का वेग भी प्राप्त कर लेता है, अ, स्पीड गेन करता है जब वो, अ, पचास मीटर हाइट पे पहुंच जाता है। आपको रेटेड इनपुट पावर बतानी पंप की एन वॉट, तो एन बाई फोर्टी कितना होगा अगर एफिशिएंसी फिफ्टी परसेंट है। देखो किसी भी सिस्टम में आउटपुट पावर आप कैसे निकालते हो, मतलब पंप ने फाइनली जो काम किया वही तो उसका आउटपुट पावर होगी। तो वर्क बाय पंप है ना, pump divide by delta T. Pump ने एक तो पानी की काइनेटिक एनर्जी को बढ़ाया और काइनेटिक पोटेंशियल एनर्जी को बढ़ाया, ठीक है।
M G H half M V square by delta T. अब पानी के लिए ध्यान रखना, एक लीटर बराबर वन के जी होता है, तो सिक्सटी लीटर का मतलब कितना हो जाएगा, सिक्सटी के जी। कितना हो गया, सिक्सटी के जी। जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट होती है बाय डिफॉल्ट, तो वही लेनी है, क्योंकि यहाँ पे टेन और नाइन पॉइंट एट से फर्क पड़ेगा, इसलिए आपको नाइन पॉइंट एट ही लेना है जो एक्चुअल वैल्यू होती है। प्लस हाफ साठ और टेन का स्क्वायर डिवाइड बाई वन मिनट यानी कि सिक्सटी सेकेंड। तो देखो सिक्सटी सिक्सटी कट जाएगा, ये क्या जाएगा four ninety plus fifty divide by one यानी कि फाइव फोर्टी। तो एफिशिएंसी क्या होता है बेटा, एफिशिएंसी होता है output power by input power into hundred percent, यही होता है ना। और ये आपको दिया हुआ है पचास परसेंट। पचास परसेंट का मतलब ये हो जाएगा कि जो इनपुट पावर है वह आउटपुट पावर से कितनी आएगी बेटा, डबल। इसका मतलब power input is fifty percent, sorry twice, two times of power output. मतलब जितनी एनर्जी पंप ले रहा है, जितनी पावर उसकी रेटेड पावर है, उसका वो पचास परसेंट ही कन्वर्ट करेगा वर्क में। तो two times of P output, P output कितना हो जाएगा बेटा इसमें फाइव फोर्टी यानी कि वन थाउजेंड एटी, वन थाउजेंड एटी ये इनपुट पावर आ जाएगी। अब इसको एन बोला है तो ये है हमारे पास एन, तो एन बाई फोर्टी कितना हो जाएगा, यानी कि वन थाउजेंड बाई फोर्टी, चार से कटेगा टू, टू बचेगा तो एट सेवन, ट्वेंटी सेवन। तो अपना फाइनल आंसर क्या आएगा, twenty seven point zero zero. तो कंफ्यूजन बेटा इसमें इजीली अपना आंसर बन रहा है। टेंथ के बाद अगला आता है इलेवेंथ। इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको यहाँ पर सर्कुलर पाथ में पार्टिकल स्टार्ट करता है मोशन, लैम्डा टी स्क्वायर इसकी वेलोसिटी है, और ये पूछ रहे हैं angle between velocity and net acceleration at time T. देखो सिंपल सी बात है बेटा कि किसी भी टाइम पे वेलोसिटी अगर v इस तरफ है तो इसमें दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं, एक तो होता है टेंजेंशियल, एक होता है सेंट्रिपिटल, और नेट एक्सेलरेशन ऐसे कहीं आता है। तो वेलोसिटी और नेट एक्सेलरेशन के बीच में एंगल पूछे या आपसे पूछा जाए कि टेंजेंशियल और नेट एक्सेलरेशन के बीच का एंगल, एक ही बात है क्योंकि वेलोसिटी और ये तो एक ही डायरेक्शन में ना, ये थीटा आपसे पूछा गया है, ठीक है।
तो टेन थीटा जो है वो क्या हो जाएगा बेटा इस केस में, टेन थीटा हो जाएगा ए टी बाई ए सी। अब चलो ए टी और ए सी निकाल लेते हैं। ए टी कैसे निकालते हैं अपन, ए टी हो जाएगा D V by D T, इसका मतलब lambda into two T, A C क्या हो जाएगा, और इसको अपन को किसी टी टाइम पे बताना है, ठीक है। ए सी हो जाएगा वी स्क्वायर बाई are, यानी कि लैम्डा स्क्वायर टी, ऐसे करते हैं इसको, लैम्डा टी स्क्वायर का स्क्वायर डिवाइड बाई are, यानी कि lambda square T four by R, ठीक है। तो A T lambda square T four divide by R, और ये हो जाएगा lambda T, two lambda T. तो फाइनली इससे मेरे पास क्या आ रहा है, लैम्डा एक बार टी की पावर तीन टू आर, ठीक है, लैम्डा टी की पावर तीन टू are, ये हो जाएगा टेन थीटा। तो थीटा कितना आ जाएगा बेटा इसमें, tan inverse lambda T cube divide by two R.
अब देखो कंपेयर करें तो लैम्डा की जगह लैम्डा है, टी की पावर तीन है, वहां क्या दिया हुआ है ए, इसका मतलब कंपेयर करने पर पता चलता है कि ए का मतलब क्या है तीन, और इसका मतलब एक और क्या पता चलता है कि, अ, जो बी का मतलब है वो बी का मतलब क्या है टू। तो आपको यहाँ पे ए और बी का मतलब पता लग गया। तो ए बाई बी की वैल्यू पूछिए, ए बाई बी कितना हो जाएगा बेटा three by two one point five, okay, तो ये आपका यहाँ पे बन जाएगा। तो बेटा ये ग्यारहवां क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर ले वीडियो पॉज करके, ओके। अब आते हैं हमारे ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन बोला कि एक पार्टिकल जो है वो कांस्टेंट एंगुलर एक्सेलरेशन से सर्कुलर पाथ में मूव करना शुरू करता है और उसके लिए रेडियस आपको रूट तीन दिया हुआ है, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि शुरुआत में वो रेस्ट में था, टोटल एक्सेलरेशन जो है वो रूट सिक्स हो जाता है। देखो टोटल एक्सेलरेशन का मतलब क्या है, टोटल एक्सेलरेशन ए नेट होता है A C square plus A T square, ठीक है। ए सी स्क्वायर क्या होता है, वी स्क्वायर अपॉन are का स्क्वायर, और ए टी स्क्वायर क्या होता है, अल्फा इंटू are का स्क्वायर, और ए नेट क्या है, रूट सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा छः वी की power four R square
Alpha square R square. अब देखो v कैसे लिखोगे आप, v लिखोगे u plus A T. अब ये a हमेशा ध्यान रखना टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है जो स्पीड बढ़ाने का काम करता है, zero plus alpha R T. Okay, तो इस केस में v हो जाएगा अल्फा आर टी, टी बराबर एक सेकंड की बात करनी है तो v कितना हो जाएगा अल्फा आर। तो यहाँ पे हम v की वैल्यू लिख देंगे अल्फा आर की पावर चार। तो देखो ये कितना हो जाएगा अल्फा पावर फोर आर का स्क्वायर अल्फा स्क्वायर आर का स्क्वायर सिक्स, आर कितना था रूट थ्री, तो आर का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन, तो सिक्स बराबर alpha four three alpha square three. तो इससे मेरे पास देखो एक इक्वेशन बनेगी, अल्फा की power four plus alpha square बराबर टू। तो इसको मैं ऐसे ले सकता हूँ अल्फा स्क्वायर का square alpha square minus two बराबर जीरो। इस पूरे को मैं x मान लेता हूँ, तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगी x square plus x minus two बराबर जीरो। इससे मेरे पास देखो दो फैक्टर बन रहे हैं, x plus two x minus one, तो एक तो बनेगा x की वैल्यू माइनस टू और एक बनेगी x की वैल्यू प्लस वन। अब x का मतलब क्या है अल्फा स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर कभी नेगेटिव थोड़ा ना होगा, किसी चीज का स्क्वायर अगर आप करोगे तो नेगेटिव तो आ नहीं सकता, तो इसका मतलब अल्फा स्क्वायर माइनस टू तो पॉसिबल ही नहीं है, तो ये हो जाएगा, ये तो गलत, केवल क्या बचेगा वन, इसका मतलब अल्फा बराबर वन। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा इसका अल्फा बराबर वन, बारहवीं क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो zero one point zero zero. फिर इसका आएगा थर्टीन क्वेश्चन। थर्टीन में आपको एक सर्किल दिया हुआ है और पार्टिकल जो है उसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है। तो इस सर्किल में देखो पार्टिकल इस तरह से क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। सर्किल की इक्वेशन क्या है, x square plus y square बराबर फोर। तो ये पार्टिकल जब जीरो कोमा टू पे, जीरो कोमा टू पे हो ही सकता है क्योंकि इसकी रेडियस क्या आ रही है, देखो इसकी रेडियस आएगी इक्वेशन से कंपेयर करो आर का स्क्वायर होता है ना, तो आर का स्क्वायर चार के बराबर दिया हुआ है, मतलब आर कितना है टू। तो यहाँ पे इसके लिए वेलोसिटी कुछ रहेगी। अब देखो इसमें एक्सेलरेशन है ना, इस इंस्टेंट पे जब वो जीरो कोमा टू पे है, इसका नेट एक्सेलरेशन ऐसे दिया हुआ है सिक्स आई, क्या दिया हुआ है एक तो सिक्स तो आई कैप में और एट जे कैप में। अब देखो सिक्स जो है वो वेलोसिटी की डायरेक्शन में, इसका मतलब सिक्स तो क्या हो जाएगा ए टी, ए सी क्या हो जाएगा जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है एट, ओमेगा स्क्वायर आर बराबर एट, ओमेगा स्क्वायर आर की वैल्यू टू एट, तो ओमेगा कितना हो जाएगा प्लस वन भाई वन ही सॉरी टू आएगा, तो चार का स्क्वायर रूट करोगे ना दो आ जाएगा, तो ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी दो, है ना। अब यहाँ खाली वैल्यू बतानी है ना अपन को, इसलिए अपना आंसर क्या आ जाएगा इसमें दो आ जाएगा, तो ओमेगा बराबर दो। कोई कंफ्यूजन इसमें? थर्टीन का आंसर हो जाएगा दो। ओके बेटा, आते हैं फोर्टीन पे। फोर्टीन में आपको यहाँ पे देखो एक डिस्क पे दो ऑब्जेक्ट रखे गए है ना, और इनके फ्रिक्शन कोएफिशिएंट जो है वो इस तरह से म्यू और म्यू बी है। इन्होंने बोला कि मैक्सिमम सेफ एंगुलर स्पीड जो है वो दोनों के लिए सेम है। देखो कैसे, अगर कोई ऑब्जेक्ट इस तरह से एक डिस्क पे घूमे तो उसको घूमने के लिए रिक्वायर्ड सेंट्रिपिटल फोर्स कौन देता है? ये मान लो आर डिस्टेंस पे है, तो इस पे जो लगने वाला फ्रिक्शन है वही तो इसको सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा। और सेफ का मतलब क्या है कि एफ एस लेस देन होना चाहिए लिमिटिंग से, यानी कि M omega square R less than होना चाहिए म्यू एम जी से, तो एम से एम काट दो, तो इसका मतलब ओमेगा मैक्सिमम स्पीड क्या आएगी, mu G divide by R और रूट में। अब इन्होंने बोला है कि ए की मैक्सिमम सेफ स्पीड और बी की मैक्सिमम सेफ स्पीड सेम है, omega A max omega B max, तो इसका मतलब क्या है, म्यू ए आर ए बराबर म्यू बी आर बी, तो mu B by mu A क्या हो जाएगा बेटा, R B by R A, R B कितना हो जाएगा, तीन आर बटा चार, आर बाई फोर, रेशियो क्या आ जाएगा थ्री। तो इसका मतलब बी और ए के बीच में जो रेशियो आ रहा है वो आ रहा है थ्री फोर्टीन में। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें, है ना? तो ये सिंपल सा क्वेश्चन सर्कुलर मोशन में। अगला आता है फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन बोल रहे हैं कि कितने एंगल पे जाने के बाद ऑब्जेक्ट जो है वो अपना कॉन्टेक्ट खत्म कर देगा। देखो यहाँ पे इनिशियल स्पीड जीरो है, ऑब्जेक्ट मान लिया यहाँ तक आने के बाद कॉन्टेक्ट खत्म कर रहा होगा तो उसकी स्पीड उस वक्त v हो चुकी होगी। अब देखो v अगर स्पीड है, ऑब्जेक्ट यहाँ तक आ चुका है, तो इसको घूमने के लिए रिक्वायर्ड सेंट्रिपिटल फोर्स कौन दे रहा है बेटा? देखो इसमें mg इस तरह से लग रहा है, ये एंगल भी थीटा है, तो ये कंपोनेंट आएगा mg का कॉस थीटा और ये नॉर्मल। तो देखो mg cos theta minus normal इसको रिक्वायर्ड सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, सही बात है। और अगर आप यहां से जो डेल्टा हाइट निकालोगे, डेल्टा एच निकालोगे, हाइट का चेंज, वो चेंज कितना आएगा, r minus r cos theta. तो यहां से v square बराबर क्या आ जाएगा, root two G delta H, यानी कि ये कितना आ जाएगा two G R one minus cos theta. ये we square की वैल्यू, इस we square की वैल्यू को आप यहां डाल दो। अब देखो नॉर्मल जीरो हो जाना चाहिए जब यहां से कांटेक्ट खत्म हो, तो इसका मतलब क्या है, M G cos theta minus zero बराबर M two G R one minus cos theta divide by R. तो क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बराबर two one minus cos theta, यानी कि थ्री कॉस थीटा बराबर टू, तो कॉस थीटा बराबर टू बाई थ्री। तो कॉस थीटा अगर टू बाई थ्री है तो देखो ए की वैल्यू क्या है, इसका मतलब टू, और बी की वैल्यू क्या है थ्री, तो बी बाई ए पूछा है, बी बाई ए मतलब कि थ्री बाई टू यानी कि वन पॉइंट फाइव जीरो। ओके बेटा, तो वन पॉइंट फाइव जीरो आपका इसमें आंसर बन जाएगा फिफ्टीन में। ओके, फिर इसी में सिक्सटीन क्वेश्चन इसी का अगला पार्ट है कि अगर इसी में ऑब्जेक्ट को कितनी स्पीड दे कि वो जो टॉप मोस्ट पॉइंट है वहां पे ही कांटेक्ट खत्म कर दे, है ना। देखो टॉप मोस्ट पॉइंट पे ही अगर मुझे कांटेक्ट खत्म करवाना है तो यहाँ पे मैं इतनी स्पीड दूं ताकि यहीं पे नॉर्मल जीरो हो जाए। अब नॉर्मल जीरो हो जाएगा तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा होगा, इसका मतलब एम जी माइनस एन बराबर M V square upon R. तो नॉर्मल को जीरो कर दूंगा क्योंकि इस कॉन्टेक्ट खत्म करवाना है, तो V square by R, V square कितना हो जाएगा, वी बराबर रूट जी आर. अब यहाँ पे देखो जी की वैल्यू कितनी है नाइन पॉइंट एट, आर कितना दिया हुआ है पांच, तो ये हो जाएगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट कितना होता है सात, तो आपका आंसर हो जाएगा सात। सात मीटर पर सेकंड की स्पीड अगर देंगे तो ये ऑब्जेक्ट उसी टाइम पे कॉन्टेक्ट को खत्म कर देगा टॉप मोस्ट पॉइंट पे। ओके बेटा, तो ये सिंपल सेंट्रीपिटल फोर्स की इक्वेशन लिखना होता है, और जहां पे भी आपको कॉन्टेक्ट खत्म करवाना है वहां पे आप क्या करेंगे बेटा, नॉर्मल रिएक्शन को जीरो कर देंगे। कोई कंफ्यूजन इसमें लिखे। अगला आता है सेवनटीन। सेवनटीन में देखो ये एक तरह का लूप का क्वेश्चन है, वो बोल रहे हैं कि हाइट की मिनिमम वैल्यू क्या हो ताकि वो लूप को कंप्लीट कर सके। तो देखो यहाँ पे बॉटम पॉइंट पे स्पीड जो है वो कम से कम रूट फाइव जी आर तो होनी चाहिए ना, ये तो सर्कुलर मोशन की कंडीशन है। और जब ऑब्जेक्ट एच हाइट पे गिरेगा तो वो कितनी स्पीड अचीव कर लेगा, root two G H, energy conservation से, है ना। इन दोनों को अगर आप कॉम्बाइन करोगे तो v जो है वो ग्रेटर देन इक्वल्स टू इतना होना चाहिए और एनर्जी कंजर्वेशन से इतनी स्पीड मिलेगी। इसका मतलब रूट टू जी एच जो है वो ग्रेटर देन होना चाहिए root of five G R से, मतलब एच की जो वैल्यू आएगी वो टू पॉइंट फाइव आर से ज्यादा होना चाहिए। मतलब एच की जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो आएगी two point five R. Two point five R कितना है बेटा इसमें, पांच मीटर।
तो कितना आ जाएगा, साढ़े बारह मीटर। साढ़े बारह मीटर जो है वो यहाँ पे हाइट हो जाएगी मिनिमम रिक्वायर्ड हाइट। ठीक है, आते हैं हम हमारे अठारहवें क्वेश्चन पे। अठारहवें क्वेश्चन में खुरदरे क्षैतिज मोड़ का घर्षण गुणांक कितना है, त्रिज्या इतनी है, तो आपको मैक्सिमम सेफ स्पीड बताना है। फ्रिक्शन कोएफिशिएंट फ्लैट रॉड दिया हुआ है ना, तो फ्लैट रॉड के केस में म्यू आर जी यही होता है। म्यू कितना दिया है, one by four R ten G ten, कितना हो जाएगा पच्चीस का स्क्वायर रूट पांच आ गया। कोई कंफ्यूजन इसमें? सिंपल है। नाइनटीन, नाइनटीन में देखो जब भी आपको ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन दी जाए और आपसे रेडियस ऑफ कर्वेचर पूछा जाए तो एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है one plus d y by d x का स्क्वायर की power three by two d two y by d x square. अब देखो one plus d y by d x का स्क्वायर क्या हो जाएगा, one plus two a x, इसका डिफ्रेंसिएशन कर दिया अपन ने और उसकी पावर थ्री बाई टू, फिर इसका डबल डिफ्रेंसिएशन कर दो, टू एक्स का डबल डिफ्रेंसिएशन क्या आएगा, टू ए। अब ये तो आर का एक जनरल वैल्यू जाएगी, हमें क्या बताना है, ओरिजिन मतलब एक्स की वैल्यू जीरो, तो एक्स की वैल्यू जीरो डालोगे तो वन प्लस जीरो का square power three by two upon two a, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू ए, तो वन अपॉन टू को ऊपर कर दो ए, और ये क्या आ रहा है पॉइंट फाइव जीरो अपॉन ए, तो एन अपॉन ए, एन क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा ये पॉइंट फाइव जीरो, तो ये मेरा नाइनटीन का भी आंसर आ जाएगा point five zero, zero point zero zero point five zero. Okay बेटा, फिर अगला आता है ट्वेंटी क्वेश्चन। ट्वेंटी क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक ऑब्जेक्ट को you speed से फेंका गया है एच हाइट से, ठीक है। अब एच हाइट से you speed से फेंका है तो वो बोल रहे हैं कि एक सेकेंड बाद इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी। देखो एक्स कंपोनेंट कितना था टेन, ठीक है। अब उसकी स्पीड अगर ये हो जाएगी तो एक सेकेंड बाद भी उसका एक्स कंपोनेंट तो एज it is रहेगा ना। वाई कंपोनेंट कैसे निकालोगे, वी वाई बराबर जी इंटू टी से दस इंटू एक यानी कि दस। देखो दोनों कंपोनेंट इक्वल आने का मतलब नेट वेलोसिटी क्या हो जाएगी फिर टेन रूट टू, है ना। अब देखो नेट वेलोसिटी इधर है टेन रूट टू, एक्सेलरेशन इस पे लग रहा है जी, एक्सेलरेशन कौन सा लग रहा है जी, और इसका देखो ये एंगल कितना बन रहा है, इधर से बन रहा है 45, तो ये एंगल भी कितना बचेगा 45, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा जी साइन 45।
तो आर का फॉर्मूला क्या होता है, नेट स्पीड का square upon A perpendicular. Net speed क्या है बेटा, टेन रूट टू का स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर यानी कि टेन बाई रूट टू, कितना हो जाएगा बेटा, दो सौ बटा पाँच रूट टू, मतलब कितना हो जाएगा चालीस बटा रूट टू, मतलब कि बीस रूट टू। रूट टू कितना हो दिया हुआ है, एक पॉइंट चार एक चार, तो एक पॉइंट चार एक चार को मल्टीप्लाई करोगे बीस इंटू एक पॉइंट चार एक चार, आठ दो आठ दो और तीन पॉइंट के बाद लगा दो बीस भी रहा, हाँ तो twenty eight point two eight, तो twenty eight point two eight ये अपना आंसर बन जाएगा ट्वेंटी का। तो बेटा ये अपना वर्क बाय एनर्जी और सर्कुलर मोशन का जो, अ, इको फिजिक्स था, I hope आप लोगों ने काफी सारे कंसेप्ट यहाँ अप्लाई किए होंगे और उम्मीद करता हूँ आपका पेपर अच्छा गया होगा। जहां भी आपको लग रहा है आपने कोई कंसेप्चुअल मिस्टेक की है उनको अपने नोट्स में ऐड करते जाएं, नोट्स को इंप्रूव करते जाएं, ताकि आपकी जो गलतियां इस बार हुई है वो अगली बार ना हो। ओके बच्चों, ऑल the Best.